Rk novels को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करें दोस्तों। अध्याय 2901 एक्सट्रीम साउथ का क्रोनिक जहर म्यू निंगज्यू को उम्मीद नहीं थी कि दुनिया के विशेषज्ञ उसे चरम दक्षिण सम्राट के खिलाफ लड़ने के लिए भर्ती करेंगे। इसके अलावा चीन में फॉरबिडन मैजिक एसोसिएशन को भी यही पत्र मिला था। इसने म्यू निंगजू को मुश्किल स्थिति में डाल दिया। निंगज्यू, ये पत्र five continents magic association alliance से है। प्रत्येक पंजीकृत जादूगर को भर्ती का बिना शर्त पालन करना होगा, लेकिन चिंता न करें। मैंने इस बारे में वेई गुआंग से बात की है। हालाँकि चीन में magic association five continents magic association alliance को अस्वीकार नहीं कर सकता है, लेकिन उसने आपकी सुरक्षा के लिए एक टीम भेजी है। वेई गुआंग टीम के नेता हैं, म्यू लिन शिंग ने म्यू निंगज्यू से धीरे से कहा। मू निंगजू ने पत्र पढ़ा था। वह जानती थी कि गठबंधन के खोखले शब्दों का कोई मतलब नहीं है। जब वह जादूगरनी बनी और मैजिक एसोसिएशन में शामिल हुई तो उसे पता चला कि उसके पास इस तरह की भर्ती को अस्वीकार करने की कोई शक्ति नहीं थी। ये सैन्य सेवा की तरह ही एक दायित्व और कर्तव्य था। हालाँकि आम लोगों को ऐसी भर्ती नहीं मिली। तुम्हारे तैयार होने के बाद हम चले जाएँगे। हमारे पास बर्बाद करने के लिए समय नहीं है, वेई गुआंग ने म्यू निंगज्यू से कहा। म्यू निंगज्यू ने कोई उत्तर नहीं दिया। उसे कुछ सत्यापित करने की आवश्यकता थी। उसके अपने संदेह थे। डीन सोंग हे, मुझे five continents magic association alliance से एक भर्ती पत्र मिला। म्यू निंगज्यू ने इंपीरियल कॉलेज के डीन को बुलाया। उसे इस मामले के बारे में और विस्तार से पूछताछ करनी थी। वह जल्दबाजी नहीं करना चाहती थी। ओह, मुझे इसके बारे में पता है। तुम सच में जाना नहीं चाहते, है ना? डीन सोंग हे ने कहा। जरूरी नहीं। मुझे पता है कि मैं इसे अस्वीकार नहीं कर सकता, लेकिन मैं अभी भी जानना चाहता हूं कि मुझे क्यों भर्ती किया गया, म्यू निंगज्यू ने कहा। मैंने इसके बारे में पूछताछ की। यह मुख्यतः आपकी प्राकृतिक प्रतिभा के कारण है। उन्हें शायद प्राकृतिक आइस एलिमेंट आध्यात्मिक शरीर वाले एक जादूगर की आवश्यकता है, लेकिन वे आसानी से यह नहीं बताएँगे कि वे आपसे क्या करवाना चाहते हैं, डीन सोंग हे ने कहा। वहां पहुंचने पर मुझे किस पर भरोसा करना चाहिए? मू निंगजू ने पूछा। खुद पर भरोसा रखो, निंगज्यू। इस भर्ती के बारे में कई संदिग्ध बातें हैं, लेकिन ये पत्र होली सिटी और पांच महाद्वीपों के सबसे प्रतिष्ठित मैजिक एसोसिएशन की ओर से है। भले ही वे अध्यक्ष की भर्ती करें, अध्यक्ष को जाना ही होगा। आप ही वह व्यक्ति हैं जो तय करेंगे कि आप अपनी यात्रा के दौरान क्या करेंगे, चाहे वह आपकी मुठभेड़ों के दौरान हो या अप्रत्याशित परिस्थितियों के दौरान, डीन सोंग ने चेतावनी दी। मैं समझ गया। धन्यवाद, डीन सोंग हे, म्यू निंगजू ने कहा। म्यू निंगज्यू ने अन्य लोगों से भी पूछा, लेकिन उन्हें भी इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी। ये स्पष्ट था कि होली सिटी और five continents magic association alliance से भर्ती के बारे में जानकारी आसानी से प्रकट नहीं की जाएगी। म्यू निंगज्यू कुछ नहीं कर सका। अचानक भर्ती के कारण उसके पास मानवता के लिए सबसे भयावह निषिद्ध स्थान अंटार्कटिक महाद्वीप में जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं था।
इससे म्यू निंगजू को थोड़ा खोया हुआ और असहाय महसूस हुआ। म्यू निंगज्यू इसके बारे में मोफैन को बताना चाहती थी, लेकिन उसने सोचा कि यह थोड़ा अनुचित होगा। इसलिए उसने उसके लिए एक पत्र छोड़ा। मो फैन ने अपनी साधना का अभ्यास समाप्त करने के बाद उसे पता चल जाएगा कि वह कहाँ है। म्यू निंगज्यू इसलिए नहीं झिझक रही थी क्योंकि वह मो फैन को परेशान नहीं करना चाहती थी, बल्कि इसलिए झिझक रही थी क्योंकि उसे बताने से स्थिति जटिल हो जाती। सबसे पहले, वह भर्ती को अस्वीकार नहीं कर सकती थी क्योंकि यह जादुई परंपरा का उल्लंघन होगा। वैसे भी, वह संभवतः five continents magic association alliance के खिलाफ नहीं जा सकती थी। दूसरे, अगर मोफैन ने उसे इसके बारे में बताया तो वह उसे अकेले नहीं जाने देगा। वह अपनी खेती बंद कर देगा और उसके साथ अंटार्कटिक चला जाएगा महाद्वीप। मैजिक सिटी में लड़ाई के तुरंत बाद म्यू निंगज्यू मो फैन को खतरे में खींचने को बर्दाश्त नहीं कर सका। म्यू निंगज्यू ने लोगों को मो फैन की खेती में खलल न डालने की जानकारी दी। फिर उसने अपना सामान पैक किया और चल पड़ी। फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन की व्यवस्था के अनुसार उन्हें पहले दक्षिण अमेरिका जाना था। फिर, वह दक्षिण अमेरिका में अर्जेंटीना से प्रस्थान करेगी और एक महासागर को पार करने के बाद अंटार्कटिक महाद्वीप पर पहुंचेगी। फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन ने म्यू निंगज्यू को कुछ साथी लाने की अनुमति दी, लेकिन म्यू निंगज्यू ने इनकार कर दिया। म्यू निंगज्यू को पता था कि अंटार्कटिक महाद्वीप किस तरह की जगह है। वह भविष्यवाणी नहीं कर सकती थी कि वहाँ क्या होगा। सौभाग्य से आइस क्रिस्टल बो का पूरा आकार पहले से ही था। अन्यथा म्यू निंगज्यू और भी अधिक असहज महसूस करेगी। चरम दक्षिण सम्राट से लड़ने वाले समूह की तुलना में उसकी खेती नगण्य रूप से अधिक थी। अंटार्कटिक की भूमि तियानशान पर्वत से भी अधिक रहस्यमय थी। प्रत्येक आइस एलिमेंट मैच के लिए अशांत बर्फ की नसों वाला आदिम परिदृश्य एक बड़े खेती वाले अभ्यारण्य की तरह था। कुछ विशेष ice element mage extreme south land में कठोर अभ्यास के बारे में लेख प्रकाशित करते थे, जो सर्वोच्च जादू का पीछा करने वाले लोगों को आकर्षित करते थे। एक्सट्रीम साउथ लैंड बर्फ तत्व जादूगरों के लिए खजानों से भरी भूमि थी क्योंकि वहाँ बर्फ तत्व के असीमित संसाधन थे। केवल ऐसे निषिद्ध स्थान पर ही मनुष्य सीमा को तोड़ सकता है और वास्तविक निषिद्ध जादूगर बन सकता है। हालाँकि यह जगह खतरनाक थी, फिर भी लोग यहाँ जाने के लिए उत्सुक रहते थे। एक बर्फ तत्व जादूगर के रूप में म्यू निंगज्यू ने एक से अधिक बार इसी तरह की टिप्पणियाँ सुनी थीं। हालाँकि म्यू निंगज्यू ने इन मिलावटी खेती सिद्धांतों को नजरअंदाज कर दिया था। दुनिया में ऐसे भी लोग थे जो अपरंपरागत होना और अपनी असाधारणता को अभिव्यक्त करना पसंद करते थे। हालाँकि एक्सट्रीम साउथ लैंड में कदम रखने के बाद कई लोग लापता हो गए थे और उनकी मृत्यु हो गई थी। कोई भी आइस एलिमेंट का अभ्यास तभी कर सकता है जब वे पर्याप्त रूप से मजबूत हों, अन्यथा वे मर जाएँगे। अंटार्कटिक महाद्वीप में बर्फ के आक्रमण की शक्ति है। अंटार्कटिक महाद्वीप पर खड़ा होना एक बर्फ बैंक में गर्म पानी डालने के बराबर है। हमारा तापमान धीरे धीरे गिरेगा। जब पानी शून्य डिग्री पर पहुँच जाता है और बर्फ में जमने लगता है, तभी हमारा जीवन समाप्त हो जाता है।
वांग शुओ ने प्रस्थान से पहले सभी को अंटार्कटिक महाद्वीप की खराब स्थितियों के बारे में बताया। बर्फ का आक्रमण व्यक्ति के महत्वपूर्ण कार्यों को धीरे धीरे खत्म कर देगा। सभी स्तरों के जादूगर अपनी क्षमताओं और तदनुरूप शक्ति में इस कमी से पीड़ित होंगे। उच्च स्तर की खेती बर्फ के आक्रमण के प्रभाव को कम नहीं करेगी। भले ही वे निषिद्ध जादूगर हों, यदि वे अंटार्कटिक महाद्वीप में कदम रखते हैं तो वे बर्फ के आक्रमण से प्रभावित होंगे। यही कारण है कि अंटार्कटिक महाद्वीप को पृथ्वी पर निषिद्ध स्थान के रूप में जाना जाता था। अंटार्कटिक महाद्वीप जादूगरों के लिए बेहद हानिकारक था, सामान्य लोगों की तो बात ही छोड़िए। यहाँ इंसानों को नकारा गया। जैसे ही वे अंदर कदम रखते, वे पुराने जहर से पीड़ित हो जाते। अंटार्कटिक महाद्वीप में प्राणियों की ताकत समुद्री राक्षसों से कहीं अधिक है। उन्हें भूमि पर राक्षसों से लगभग पाँच गुना अधिक शक्तिशाली होना चाहिए। जब आप कमांडर स्तर या शासक स्तर के बर्फीले जानवर को देखते हैं तो आपको इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए, वांग शुओ ने आगे कहा। आप पहले अंटार्कटिक महाद्वीप पर गए हैं, है ना? वेई गुआंग ने पूछा। मैं युवा और अज्ञानी था। अफसोस, ये पैर वही कीमत है जो मैंने उस समय चुकाई थी। सौभाग्य से मैं नहीं मरा, वांग शुओ ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा और अपने बाएँ घुटने को बेत से मारा। चैप्टर 2902 पूर्व छात्र, क्या तुम्हारा पैर ठीक नहीं हो सकता? आप शाही राजधानी में एक महान जादूगर हैं। आपको अपनी चोट को ठीक करने के लिए कुछ शीर्ष उपचार करने वाले जादूगरों को ढूँढने में सक्षम होना चाहिए, एक युवा महिला ने कहा जो लगभग 20 वर्ष की लगती थी। यह एक्सट्रीम साउथ लैंड का डरावना हिस्सा है। वहाँ आपको जो चोटें लगी हैं, वे संभवतः जीवन भर आपका साथ देंगी। वहाँ पहुँचने के बाद आपको घाव का समय पर इलाज करना चाहिए, भले ही वह छोटा सा कट ही क्यों न हो। एक बार जब वे पुराने जहर आपके घाव को खत्म कर देते हैं तो आप पूरी ज़िंदगी इसके साथ रह सकते हैं, वांग शुओ ने समझाया। श्री वांग, कृपया मुझे मत डराओ। मुझे दाग लगने से नफरत है, महिला ने चिल्लाकर कहा। वह स्थान और भी अधिक भयानक और अप्रत्याशित होगा। मुझे यकीन नहीं है कि एसोसिएशन दो छोटी लड़कियों को हमारे साथ यात्रा करने के लिए क्यों कह रही है। आपकी खेती का स्तर बहुत ऊँचा नहीं लगता है, वांग शुओ ने म्यू निंगजू और रसद और भोजन की प्रभारी महिला को देखते हुए कहा। खांसी खांसी, भाई वांग, ये फैनिक्स्यू पर्वत से म्यू निंगजू है। वह वह व्यक्ति है जिसे हम एक्सट्रीम साउथ लैंड तक ले जाने वाले हैं, एक रॉयल ग्रेट मैज ने कहा। रसद और भोजन की प्रभारी महिला को इसके बारे में पता नहीं था। वह शांत म्यू निंगज्यू को देखने के लिए आश्चर्य से पीछे मुड़ी। म्यू निंगजू ने ठंड से बचने के लिए काला मास्क पहना था और उसके लंबे सफ़ेद चांदी के बाल स्पष्ट रूप से ध्यान देने योग्य थे। हालाँकि वांग शुओ और महिला ने सोचा कि यह रंगाई की एक विधि है जो आजकल युवा लड़कियों को पसंद आती है।
उन्हें उम्मीद नहीं थी कि वह इस महत्वपूर्ण मिशन में मुख्य व्यक्ति म्यू निंगज्यू होंगी। इस मिशन का नेतृत्व एक निषिद्ध जादूगर ने किया था, जिसे उसकी रक्षा करने का काम सौंपा गया था। इससे पता चलता है कि जिस व्यक्ति को वे ले गए थे वह कितना महत्वपूर्ण था। ओह, मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैं नहीं जानता था कि आप मिस म्यू हैं। वांग शुओ ने माफ़ी मांगी, लेकिन उनकी आँखें कुछ और ही भावना व्यक्त कर रही थीं। वह शायद यह नहीं समझ सका कि एक मादा आइस एलिमेंटल मैच को इतना महत्वपूर्ण क्यों माना गया। उस समय Wang Shuo imperial capital exploration team की ओर से अंटार्कटिक महाद्वीप गए थे और इंपीरियल कैपिटल ने केवल कुछ युवा रॉयल जादूगरों को भेजा था। उन अनुभवहीन और अज्ञानी लोगों की वजह से टीम बर्फीले तूफ़ान में फंस गई थी। वांग शुओ इस मिशन के सटीक कार्य के बारे में स्पष्ट नहीं थे। फिर भी अंटार्कटिक महाद्वीप में एक मादा आइस एलिमेंटल मैच के साथ अन्वेषण, हथियार, रसद और आपातकालीन प्रतिक्रिया के लिए एक फॉरबिडन मैच और एक पूरी टीम को भेजना अतिशयोक्तिपूर्ण था। वाह, तुम म्यू निंगज्यू हो। जब मैं इंपीरियल कॉलेज में थी तो मैं भी आपके जैसी ही कक्षा में थी, लॉजिस्टिक्स की प्रभारी महिला यानलैन ने कहा। हाँ, म्यू निंगज्यू ने संक्षिप्त प्रतिक्रिया दी। उसका बातचीत करने का कोई इरादा नहीं था। हालाँकि यान लैन बातूनी थी। शायद यह म्यू निंगजू का मुखौटा था जो उसकी ठंडी अभिव्यक्ति को छुपा रहा था, या शायद ये यानलैन का सरल स्वभाव था, लेकिन वह उत्साहित लग रही थी और इंपीरियल कॉलेज के बारे में सभी प्रकार की चीज़ों के बारे में बात करती रही। उस समय हमारे ग्रेड में बहुत सारी युवा प्रतिभाएँ थीं और उनमें से प्रत्येक एक चमकदार सितारा था। सभी के स्नातक होने के बाद कई लोग जो स्कूल में प्रसिद्ध थे, सामान्य हो गए। दूसरी ओर कुछ लोग जिनके पास अधिक प्रसिद्धि नहीं थी, वे बाहर खड़े होने लगे। म्यू निंगज्यू, जब पूर्व छात्र मिलते हैं तो आप हमेशा सबसे अधिक चर्चा में रहने वाले व्यक्ति रहे हैं। किसी कारण से हर कोई आपका उल्लेख करना पसंद करता है। हमने इस बारे में बात की कि आपने विश्व कॉलेज टूर्नामेंट कैसे जीता, फेनिक्सियू पर्वत की स्थापना की, विभिन्न युवा और शक्तिशाली जादूगरों को हराया, अकेले म्यू पेन पर्वत में प्रवेश किया। हर कोई आपको देवी कहता है। क्या मैं तुम्हें भविष्य में भी ऐसा ही कह सकता हूँ? यदि आप उत्तर नहीं देंगे तो मैं आपकी चुप्पी को हाँ मान लूँगा। मैं दरअसल काफी देर तक बात करने के बाद देवी म्यू मिलनसार लगती है। सभी जूनियर्स भी तुम्हें यही कहकर बुलाना पसंद करते थे। यान लैन आगे बढ़ गई। आखिरकार वह उस प्रसिद्ध व्यक्ति से मिली जिसके बारे में हर कोई बात करता था। जब म्यू निंगज्यू ने यान लैन को स्कूल का जिक्र करते हुए सुना तो वह थोड़ा भावुक हो गई। उसने कुछ नहीं कहा और चुपचाप यान लैन की बात सुनती रही। यान लैन पूरे स्कूल के लोगों के अतीत और वर्तमान को जानती थी। वह एक व्यक्ति के बारे में बहुत सारी बातें कर सकती थी, जिससे उबा यात्रा कार्यक्रम थोड़ा और दिलचस्प हो गया। वैसे श्री वेई गुआंग भी इंपीरियल कॉलेज के छात्र हैं। वह हमारे सीनियर हैं। जब वह एक निषिद्ध जादूगर बन गया तो इससे हमारे स्कूल में हलचल मच गई। अगर आप घर वापसी में शामिल होंगे तो आपको पूरे परिसर में उनकी तस्वीरें लगी हुई दिखेंगी। वह इस युग का सबसे कम उम्र का निषिद्ध जादूगर होना चाहिए।
मैंने सुना है कि वेई गुआंग के बारे में पहले बहुत कम लोग जानते थे। मुझे आश्चर्य है कि उसकी कौन सी दुर्लभ मुठभेड़ हुई थी। यहाँ तक कि विदेशी देश भी इसकी रिपोर्ट करने के लिए संघर्ष कर रहे थे, यान लैन ने आगे कहा। यान लैन प्रलाप, वह ई गुआंग उनकी ओर चल रहे थे। उसने यान लैन पर नजर डाली और फिर म्यू निंगज्यू पर। यदि आपकी कोई शिकायत या आवश्यकता हो तो आप आवाज उठा सकते हैं। हमारी टीम आपकी अपेक्षाओं पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करेगी। यदि आपको कोई असुविधा हो तो यथाशीघ्र हमें बताएं। यदि आपको भोजन, कपड़े या विशेष चीजों की आवश्यकता है तो आप उसे बता सकते हैं, वेई गुआंग ने यान लैन की ओर इशारा किया। यान लैन मुस्कुराए। जब उसने वेई गुआंग को देखा तो उसकी आंखें खुशी से चमक उठीं। वह उसकी बहुत प्रशंसा करती थी। श्री वेई गुआंग, हम तीनों पूर्व छात्र हैं, यान लैन ने कहा। तो क्या हुआ? वेई गुआंग ने पूछा। ओह, यान लैन एक बातूनी लड़की थी, लेकिन वह नहीं जानती थी कि वेई गुआंग को कैसे जवाब देना है। यान लैन ने अपना सिर नीचे किया और म्यू निंगज्यू की ओर देखा, जैसे उसने कुछ गलत किया हो। म्यू निंगजू ने उसे कुछ आराम देने के लिए उसके कंधों को हल्के से थपथपाया। ये देखते हुए कि म्यू निंगजू के पास कहने के लिए कुछ नहीं है, वेई गुआंग अपनी स्थिति में लौट आए। वेई गुआंग के चले जाने के बाद यान लैन ने सावधानी से कहा, वेई गुआंग मुझे पसंद नहीं करते। क्या मैं बहुत ज्यादा बातूनी हूँ? म्यू निंगज्यू ने उदासीनता से जवाब दिया, संभवतः उसे खुद पर बहुत गर्व है। वेई गुआन काफी गौरवान्वित थे और मू निंगज्यू ने फैनिक्स्यू माउंटेन के कॉन्फ्रेंस हॉल में कदम रखते ही इसे महसूस कर लिया था। जिस तरह से वह दूसरे लोगों को देखता था और उसकी आवाज का लहजा हमेशा एक खास तरह की अधीरता रखता था। लेकिन उसे गर्व करने का अधिकार है। आखिरकार हर कोई एक निषिद्ध जादूगर नहीं बन सकता है और ऐसे बहुत से लोग नहीं हैं जो इतनी कम उम्र में बड़ी उपलब्धियां हासिल कर सकें और प्रसिद्ध हो सकें, यान लैन ने कहा। दूसरा व्यक्ति जितना ठंडा था, यान लैन को उतना ही अधिक महसूस हुआ कि यही वह स्वभाव है जो एक अप्राप्य व्यक्ति में होना चाहिए। इससे यान लैन को लगेगा कि यदि वेई गुआंग मिलनसार और मैत्रीपूर्ण है तो दूसरा व्यक्ति कम रहस्यमय और सम्मानजनक होगा। शायद, अरे मैं तो करीब करीब भूल ही गया था। सभी ने कहा कि आपसे संपर्क करना सबसे कठिन है। आप किसी पर ध्यान नहीं देंगे, जैसे कि इस दुनिया में हर कोई कूड़े का ढेर है। मुझे क्षमा करें, मैंने यह बात एक वरिष्ठ से सुनी थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह सच है। क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं अक्सर हर किसी को आपके बारे में बात करते हुए सुनता हूँ, इसलिए मुझे स्वाभाविक रूप से लगता है कि आप ऐसे व्यक्ति हैं जो इस समय मेरे साथ रहे हैं। यान लैन को अचानक एहसास हुआ। म्यू निंगजू मुस्कुराया। यान लैन जैसी सरल दिमाग वाली लड़की के लिए उसके प्रति उदासीन होने की जरूरत नहीं थी।
अध्याय 2903 बर्फ क्षेत्र का अपवर्तन म्यू निंगज्यू को कभी नहीं लगा कि उसके साथ मिलना जुलना आसान है। उसने कभी इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि उसे दूसरे लोगों के साथ साझा करना क्या पसंद या नापसंद है। जब कुछ लोग उसके पास आते थे और अपने मन में कोई उद्देश्य लेकर उससे बातचीत करते थे तो वह पहन लेती थी एक स्वभाव जिसने उन्हें संकेत दिया कि वह अकेली रहना चाहती थी। दरअसल, कई लोगों ने उनके साथ अजीब व्यवहार किया। वे या तो जानबूझकर उसकी प्रशंसा करने का दिखावा करते थे या उसे तुच्छ समझते थे। यदि कोई व्यक्ति ईमानदार नहीं है तो उसका व्यवहार कष्टप्रद प्रतीत होगा। म्यू निंगज्यू जिन अधिकांश लोगों से मिलती थी, वे इसी तरह मिलते थे, जिससे उसके साथ मिलना जुलना बहुत मुश्किल हो जाता था और इसलिए वह अलग थलग और बर्फ की तरह ठंडी लगती थी। यान लैन जैसी ईमानदार महिलाएँ बहुत नहीं थीं। उसके शब्दों से म्यू निंगज्यू को लग सकता था कि उसका इरादा उसकी चापलूसी करने का नहीं था, न ही उसका कोई गलत उद्देश्य था। वह बस उससे बात करना चाहती थी। दरअसल, यान लैन जैसी महिलाएँ ईमानदार थीं। चाहे वे किसी से भी बात करें वे वैसे ही रहेंगे। मू निंगज्यू को उससे काफी ईर्ष्या थी। इसलिए म्यू निंगजू को लगा कि वे गुआंग यान लैन के प्रति अधीर हो रहे थे क्योंकि उन्हें खुद पर बहुत गर्व था। वे गुआन को लगा कि यान लैन उसे अपने पास खींचने की कोशिश कर रही है। लेकिन उसका वास्तव में ऐसा कुछ भी इरादा नहीं था। यान लैन एक जादूगरनी थी जो खाना पकाने में अच्छी थी। उसे भोजन की अनोखी समझ थी और वह जानती थी कि विशेष सामग्रियों का मिलान कैसे किया जाए। ये सामग्रियाँ लोगों को ठंड के आक्रमण और जहरीले मियाज्मा के फैलने से रोक सकती हैं। फूड मैज एक बहुत ही दुर्लभ पेशा था, लेकिन इस यात्रा कार्यक्रम में यह महत्वपूर्ण था। Ice wheel flying boat Antarctic महाद्वीप में यात्रा करने के लिए हमारे लिए एक महत्वपूर्ण परिवहन होगा। ये हमारे पैरों को बर्फीली जमीन से दूर रख सकता है और ठंड के कारण उन्हें चोट लगने की संभावना को कम कर सकता है। निस्संदेह सबसे महत्वपूर्ण चीज अंदर का गठन है, जो हमारे शरीर और हमारे रक्त को गर्म कर सकता है। ये बर्फ के आक्रमण के प्रभाव को थोड़ा थोड़ा करके दूर कर सकता है। दुर्भाग्य से आइस व्हील फ्लाइंग बोट सभी बर्फ क्षेत्रों में काम नहीं कर सकती है, इसलिए हमें कुछ स्थानों पर इसके बिना काम करना होगा। जैसे जैसे हम अंटार्कटिक महाद्वीप में अधिक समय तक रहेंगे, क्लियर फायर फॉर्मेशन धीरे धीरे अपना प्रभाव खोता जाएगा। ये बहुत अच्छा होता अगर हमारे पास अतीत में आइस व्हील फ्लाइंग बोट और क्लियर फायर फॉर्मेशन भी होता। वांग शुओ ने आह भरी। वह अतीत और वर्तमान के बीच के अंतर को लेकर विशेष रूप से चिंतित दिखे। ऐसी प्रतिक्रियाएँ आना स्वाभाविक था। अतीत में वांग शुओ अंटार्कटिक महाद्वीप पर बुरी स्थिति में थे। उन्होंने लंबी दूरी की खोज की और अपना बायां पैर खो दिया, लेकिन बहुत से लोगों को उनके योगदान को याद नहीं है। इंपीरियल कैपिटल में लोग उन्हें उस व्यक्ति के रूप में याद करते थे जिसने एक्सट्रीम साउथ लैंड में तभी कदम रखा था जब five continents magic association alliance से भर्ती हुई थी। उन्हें मौजूदा टीम के लिए मार्गदर्शक बनने की जरूरत थी। नीला समुद्र निर्मल होता जा रहा था। प्रकृति शायद तभी अपना मूल रूप स्पष्ट रूप से दिखाएगी जब वह निषिद्ध क्षेत्र के करीब होगी जहां कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता है।
इसीलिए नीले समुद्र का रंग इतना अद्भुत था। समुद्र पर कुछ सफ़ेद हिमखंड दिखाई दिए। वे बर्फीले नीले चित्र में धीरे धीरे बहती हुई नौकाओं की तरह थे। हिमखंड वास्तव में तैर नहीं रहे थे, वे केवल सतह पर उभरे हुए सिरे थे और पानी के नीचे विशाल हिमखंडों का हिस्सा थे। मानवीय दृष्टि और जहाज़ से ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो हिमखंड बह रहे हों। रास्ते में म्यू निंगजू ने कई जहाजों के मलबे को देखा। कुछ मलबे हिमखंडों के असमान कोनों से जुड़े हुए थे और अन्य लगभग 100 मीटर पानी के नीचे तैर रहे थे। हिमखंडों के कोने पर लटके जर्जर जहाजों के विपरीत समुद्र में डूबते जहाज़ एक भयानक एहसास देते थे। वे गहरे, शांत समुद्र में थे जहाँ प्रकाश प्रवेश नहीं कर सकता था। वे पानी के अंदर किसी भूतिया जहाज़ की तरह दिखाई दे रहे थे। ऐसा लगा जैसे जहाज़ में कोई चीज़ घूर रही हो समुद्र की सतह और पतवार पर आक्रोश हमेशा छाया रहता था। जैसे जैसे जहाज़ आगे बढ़ता गया, उन्हें एक शानदार बर्फ़ की दुनिया दिखाई देने लगी। ये जमे हुए समुद्र और नीले पानी की लहरों के बीच एक स्पष्ट सीमा थी। जब आइस व्हील फ्लाइंग बोट समुद्री जल को पार कर बर्फ़ पर चली तो उन्हें ऐसा लगा जैसे वे किसी दूसरी दुनिया में आ गए हों। इस दुनिया में सब कुछ स्थिर लग रहा था, बर्फ़ की पतली परतों वाले नीले और सफ़ेद बर्फ़ के पहाड़ों के साथ एक शानदार सफ़ेद पेंटिंग की तरह। वांग शुओ ने कहा, हम अंटार्कटिक महाद्वीप पर पहुँचने वाले हैं। उसे बेचैनी महसूस हुई। दरअसल, वो यहाँ आना ही नहीं चाहता था। जब ठंडी और तेज हवा ने उस पर प्रहार किया तो उसका बायां पैर दुखने लगा। आइए आराम न करें, हमें आगे बढ़ना चाहिए। हम पहले ही बहुत समय बर्बाद कर चुके हैं, वेई गुआंग ने सभी से कहा। इस बिंदु पर चौकी टीम को मार्ग का पता लगाना चाहिए। अंटार्कटिक महासागर में कुछ शक्तिशाली बर्फीले जानवर रहते हैं, वांग शुओ ने तुरंत विरोध किया। वेई गुआंग ने चारों ओर देखा और अनिच्छुक लग रहे थे। चौकी टीम द्वारा आगे की सड़क को सुरक्षित घोषित करने से पहले वे आगे नहीं बढ़ सके। ठीक है, तुम लोग आगे बढ़ो और देखो। यदि कोई विशेष स्थिति नहीं है तो हम पूरी गति से आगे बढ़ेंगे, वेई गुआंग ने कहा। हाँ हाँ, मार्ग की खोज के प्रभारी कर्मी समान शक्ल सूरत वाले दो भाई थे। दोनों ने एक सफ़ेद पैंथर और एक काले पैंथर को बुलाया। सफ़ेद पैंथर के पास एक जोड़ी पंख थे और वह हवा में उड़ सकता था। दूसरी ओर ब्लैक पैंथर के पास अधिक मज़बूत शरीर, तेज पंजे थे और वह बर्फ़ पर तेज़ी से दौड़ सकता था। दोनों भाई अपने अपने बुलाए हुए जानवरों पर सवार हुए। हालाँकि कुछ ही दूरी के बाद वे सभी की नज़रों से ओझल हो गए। इस घटना ने वेई गुआंग को निराश कर दिया। यहाँ के ग्लेशियर और बर्फ़ की सतह प्रकाश के विभिन्न अपवर्तन का कारण बनेंगी, इसलिए हमने जो पूरे बर्फ़ का क्षेत्र का वास्तविक स्वरूप देखा वह समतल भूमि या लहरदार पहाड़ों जैसा नहीं है। ये दरारों, लहरों, ग्लेशियरों और बर्फ़ के टुकड़ों से और अधिक जटिल हो सकता है। मैंने उनसे रास्ते में पहचानने योग्य निशान छोड़ने के लिए कहा, वांग शुओ ने समझाया। अगर ऐसा है तो क्या हम आसानी से खो नहीं जाएँगे? शाही महान जादूगर से पूछा। ये सबसे डरावनी चीज़ नहीं है, वांग शुओ ने अजीब भाव से कहा।
सबसे डरावनी चीज क्या है? वेई गुआंग ने पूछा। जिस तरह हम उन दो भाइयों को नहीं देख सकते हैं जो मार्ग का पता लगाने गए हैं, बर्फ के मैदान में समूहों में रहने वाले शक्तिशाली जानवर पास में हो सकते हैं। जब हम गलती से एक खाली बर्फ के मैदान में कदम रखते हैं तो हम जानवरों के एक समूह को सचेत कर सकते हैं, वांग शुओ ने कहा। हूँ, ऐसी अजीब चीज वास्तव में मौजूद है। इसका मतलब है कि हम खतरे में हैं, चाहे हम कहीं भी हों। जिसे सुनकर हर कोई सहम गया। बर्फ का क्षेत्र बहुत विचित्र और अनुचित था, इसलिए जब हम चलते हैं तो हमें अतिरिक्त सावधानी बरतनी होगी। किसी को पहले अन्वेषण के लिए आगे बढ़ना होगा और किसी को हमारे आसपास के अदृश्य क्षेत्रों में गश्त करने की आवश्यकता हो सकती है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि हमारे आसपास कोई शक्तिशाली जीव और बर्फीले जानवरों के समूह नहीं है, वांग शुओ ने कहा। अध्याय 2904 अभयारण्य की खेती सूरज की रोशनी चकाचौंध करने वाली थी, खासकर जब वह कुछ हिमखंडों पर चमकती थी जो प्रिज्म की तरह थे। परावर्तित प्रकाश अत्यंत उज्ज्वल था। ठंड में जब इंसान देर तक धूप में नहाते थे तो उनकी त्वचा में झुनझुनी महसूस होती थी। यह एक अजीब एहसास था। वे ठंडी जगह पर थे लेकिन चिलचिलाती धूप महसूस कर सकते थे। बर्फ के आक्रमण के परिणामस्वरूप हवा के हर झोंके ने त्वचा को ब्लेड की तरह खरोंच दिया। उनकी मांसपेशियों और हड्डियों में लगातार दर्द रहता था। रॉयल ग्रेट मैज ने शिकायत की, सूरज की रोशनी से मेरी त्वचा लगभग फटने लगती है। हाँ, आपको आभारी होना चाहिए था, हम इस सीजन में यहाँ हैं। यदि कोई अन्य ऋतु होती तो हमारे पास इस निषिद्ध क्षेत्र में कदम रखने की योग्यता भी नहीं होती। अंटार्कटिक बर्फ का क्षेत्र आकार में दो गुना हो जाएगा और बर्फ का आक्रमण अब की तुलना में पांच गुना अधिक शक्तिशाली होगा। यहाँ तक कि कई बर्फीले जानवर भी उस मौसम में मर जाते हैं, वांग शुओ ने कहा। शाही महान जादूगर ली वेनबिन ने असमंजस में इधर उधर देखा। अंटार्कटिक महाद्वीप में कदम रखने के बाद से ही वह असहज महसूस कर रहे थे। इतना कठोर वातावरण इंसानों के रहने के लिए कैसे उपयुक्त हो सकता है? और यह सबसे बुरी स्थिति नहीं थी। मैं आपका मतलब ठीक से नहीं समझ पाया। क्या यहाँ की जलवायु बदल जाएगी? ली वेनबिन से पूछा। क्या तुमने ध्यान नहीं दिया? ये लंबे समय से अस्त नहीं हुआ है, वांग शुओ ने आकाश में सूर्य की ओर इशारा करते हुए कहा। तभी ली वेनबिन को एहसास हुआ कि दिन इतना लंबा हो गया है। ली वेनबिन ने काफी समय पहले सूरज को आसमान में लटकते हुए देखा था। इसे अस्त हो जाना चाहिए था और अब तक रात हो जानी चाहिए थी। ऐसा क्यों महसूस हुआ जैसे सूरज आकाश में चमक रहा था, मानो अभी अभी निकला हो? ध्रुवीय दिन, वांग शुओ ने समझाया। यहाँ से अगर हम वापस नहीं गए तो हम रात नहीं देख पाएंगे। ये घटना केवल अंटार्कटिक महाद्वीप और आर्कटिक महाद्वीप में घटित हुई। म्यू निंगजू को इसका सिद्धांत पता था। म्यू निंगजू ने मोटे तौर पर समय की गणना की और भौहें चढ़ा दी। ये सच था कि वे अब रात नहीं देखेंगे, लेकिन जल्द ही अनंत रात अंटार्कटिक महाद्वीप पर शासन करेगी। यह महीना वह समय था जब ध्रुवीय दिन और ध्रुवीय रात बारी बारी से आते थे।
अंटार्कटिक महाद्वीप, विशेष रूप से ध्रुव पर छह महीने तक केवल रात होगी। ध्रुव और अंटार्कटिक महाद्वीप के आसपास का क्षेत्र बर्फीले शोधगृह की तरह अंधेरा और ठंडा हो जाएगा। फाइव कॉन्टिनेंट्स मैजिक एसोसिएशन और होली सिटी के विशेषज्ञों ने ऐसे महीने में चरम दक्षिण सम्राट के साथ लड़ने का फैसला किया। क्या इसका मतलब यह है कि अगर उन्होंने इस महीने कुछ नहीं किया तो लोगों के पास अगले छह महीनों की अनंत रात के लिए इस जगह पर कदम रखने की योग्यता भी नहीं होगी। चरम दक्षिण सम्राट के साथ लड़ने के लिए ध्रुव पर जाना तो दूर की बात है। म्यू निंगज्यू को आश्चर्य हुआ। सारी दुनिया में ठंड थी। कई महत्वपूर्ण जादुई विकसित देश उत्तरी गोलार्ध पर थे। जहाँ तक ठंड के असर की बात है तो उत्तरी गोलार्ध ज़्यादा प्रभावित होगा। कई देश महत्वपूर्ण नदियों और जलमार्गों में ठंड की समस्या से राहत पाने के लिए लगातार फायर एलिमेंट मैच की भर्ती भी कर रहे थे। वे अंतिम क्षण में चरम दक्षिण सम्राट के साथ लड़ने के लिए उत्सुक हैं। क्या भविष्य में चरम दक्षिण भूमि पर कोई आपदा आ सकती है? मू निंगजू ने खुद से कहा। म्यू निंगज्यू ने मोटे तौर पर गणना की। इस महीने में 20 से अधिक दिन बीत चुके थे और शेष ध्रुवीय दिन केवल एक सप्ताह के थे। हालाँकि उन्होंने इसी समय अंटार्कटिक महाद्वीप में कदम रखा। यदि वे सात दिनों में इस भर्ती का कार्य पूरा नहीं कर सके तो उन्हें सुदूर दक्षिण में सबसे भयानक अनंत रात का सामना करना पड़ेगा। शायद कुछ ही लोग यहाँ से जीवित निकल सके। शुरू से ही म्यू निंगज्यू के मन में बहुत सारे सवाल थे, लेकिन अब तक कोई भी उसे सच नहीं बता सका। यहाँ तक कि टीम का नेतृत्व करने वाले वेई गुआंग को भी नहीं पता था कि उन्हें क्या करना चाहिए। दोनों भाई अपने व्हाइट पैंथर और ब्लैक पैंथर के साथ वापस लौट आए। उन्होंने एक लंबा रास्ता खोजा और सभी को निश्चितता के साथ बताया कि आगे का रास्ता सुरक्षित है। उन्होंने अपवर्तन क्षेत्र में कुछ अंधे स्थानों की जाँच की थी और वहाँ बिल्कुल भी क्रूर बर्फीले जानवर नहीं थे। जैसे ही आइस व्हील फ्लाइंग बोट ने चलना शुरू किया, बर्फ का आक्रमण शुरू हो गया, पहले ही शुरू हो चुका है। म्यू निंगज्यू ने देखा कि फॉरबिडन मैज वेई गुआंग सहित सभी की त्वचा बेहद पीली हो गई थी। ऐसा लगा मानो उनका खून जम गया हो। तुम्हें ठंड नहीं लगती? यान लैन ने खुद को जादुई जैकेट में लपेटते हुए कांपती आवाज़ में पूछा। मैं ठीक हूँ। म्यू निंगज्यू को कुछ भी महसूस नहीं हुआ। यहाँ हर कोई बर्फ के आक्रमण से पीड़ित था। उन्होंने खुद को गर्म कपड़ों की परत दर परत लपेट लिया जिसका कोई असर नहीं हुआ। चाहे धूप कितनी भी तेज क्यों न हो, फिर भी उन्हें ठंड महसूस होती थी। ठंड के साथ साथ उनके पूरे शरीर में दर्द, जकड़न और झुनझुनी भी थी। हालाँकि म्यू निंगज्यू ने पाया कि बर्फ के आक्रमण का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। बाकी सभी की मांसपेशियाँ सख्त थीं और वे थके हुए और कमजोर थे। ये वैसा ही था जैसा आम लोगों को लंबी दूरी तक दौड़ने के बाद महसूस होता है। उनके स्वस्थ होने का एकमात्र तरीका आइस व्हील फ्लाइंग बोट में क्लियर फायर फॉर्मेशन पर जाना था। हर कोई बर्फ के आक्रमण की यातना से दूर रहने के लिए हर समय उस क्लियर फायर फॉर्मेशन में रहना चाहता था। आपको थोड़ी देर आराम करने के लिए क्लियर फायर फॉर्मेशन पर जाना चाहिए। हम वहाँ जाने के लिए पहले ही बारी बारी से जा चुके हैं।
यान लैन ने म्यू निंगजू की ओर देखा। म्यू निंगजू ने एक जैकेट पहन रखी थी जो पूरे शरीर को ढक सकती थी और उसने अपने चेहरे पर एक मुखौटा पहना था जिससे केवल उसकी आँखें दिखाई दे रही थीं। यान लैन म्यू निंगजू का रंग नहीं देख सका। उसे बस यही लगा कि म्यू निंगजू को जाकर कुछ देर आराम करना चाहिए। म्यू निंगजू ने इसके बारे में सोचा और फिर सिर हिलाया। जब म्यू निंगजू क्लियर फायर फॉर्मेशन पर पहुँची तो उसे थोड़ा परेशानी महसूस हुई। अन्य लोगों को गर्मी और आरामदायक महसूस हुआ जैसे कि उन्होंने अभी अभी गर्म स्नान किया हो। लेकिन इस गर्म तापमान में वह बहुत असहज महसूस कर रही थी। कुछ देर अनिच्छा से रुकने के बाद म्यू निंगजू बाहर चला गया। जब वह आइस व्हील फ्लाइंग बोट के डेक पर चली गई तो उसे लगा कि बाहर की ठंडी और कुरकुरा हवा अधिक आरामदायक थी। ऐसा लगता है कि बर्फ का आक्रमण मुझ पर काम नहीं कर रहा है, म्यू निंगजू ने खुद से बुदबुदाया। ऐसा शायद इसलिए था क्योंकि वह बचपन से ही आइस क्रिस्टल बो की अत्यधिक बर्फीली यातना से पीड़ित थी, या क्योंकि चरम दक्षिण पर बर्फ का आक्रमण और आइस क्रिस्टल बो का प्रभाव एक ही प्रकार का था। म्यू निंगजू को ये जानकर आश्चर्य हुआ कि वह चरम दक्षिण के बर्फीले आक्रमण से पूरी तरह प्रतिरक्षित थी। म्यू निंगजू को यहाँ तक महसूस हुआ कि उसका शरीर इस बर्फीले आक्रमण वातावरण में लगातार शुद्धतम बर्फ तत्व को अवशोषित कर रहा था और धीरे धीरे उसकी बर्फ क्षमता को बदल रहा था और मजबूत कर रहा था। शायद यहाँ आना इतना बुरा विचार नहीं था। दूसरों के लिए ये स्थान यातनापूर्ण था। म्यू निंगजू के लिए, जिसने बर्फ और हिमपात को सुना था और हवा और ठंड को महसूस किया था, यह एक दुर्लभ खेती वाला अभयारण्य प्रतीत हुआ। म्यू निंगजू को लगा कि उसकी खेती का स्तर, जो अपनी अड़चन के करीब था, फिर से थोड़ा कम हो गया है। हालाँकि अगर उसकी साधना आगे बढ़ी तो वह जल्द ही एक निषिद्ध जादूगरनी बन जाएगी। अध्याय 2905 स्टार ब्रिज का दूसरा किनारा आगे का रास्ता असीमित था। म्यू निंगक्सियू को पता था कि चिंतित होना बेकार है। वह एक समय में केवल एक ही कदम उठा सकती थी। उसने खुद को शांत किया और उस बर्फ तत्व को महसूस किया जिसने जमीन को भर दिया था। किसी कारण से ये बर्फ के तत्व जो क्रूर थे और दूसरों के लिए क्रूर थे, म्यू निंगजू को अधिक आकर्षक लग रहे थे। वे जंगल में जुगनुओं की तरह थे जो शुद्ध और हानिरहित थे। उसने धीरे धीरे उन्हें अपनी आत्मा में समाहित करने की कोशिश की, लेकिन ये बर्फ के तत्व विशेष बर्फ के पानी में बदल गए, जिसने जादुई धनुष को धो दिया जो उसकी आत्मा में विलीन हो गया था। आइस क्रिस्टल बो हमेशा एम के साथ रहता था यूं निंगज्यू अपने विकास में। जब वह बच्ची थी तो उसे लगता था कि यह कोई शैतान है जो उसे कोड़े मारता रहता है। यदि वह थोड़ी सी भी लापरवाही बरतती तो उसे इसकी दर्दनाक कीमत चुकानी पड़ती। जब वह धीरे धीरे इसकी कठोरता और सजा की आदी हो गई तो उसे महसूस हुआ कि यह उतना भयानक नहीं था जितना उसने सोचा था। वेनिस में हुई घटना के बाद से म्यू निंगज्यू अन्य आइस क्रिस्टल धनुषों के टुकड़े एकत्र कर रहा था। म्यू परिवार को आइस क्रिस्टल बो के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी। म्यू निंगज्यू ने पाया कि आइस क्रिस्टल बो स्वयं के पूरक के लिए अन्य लोगों की आत्माओं को नहीं निगलता है।
यह एक विशेष धनुष था जिसे बर्फ़ विशेषता ऊर्जा बढ़ाने की आवश्यकता थी। म्यू निंगज्यू ने आइस क्रिस्टल बो की कमी को पूरा करने और धीरे धीरे इस पर नियंत्रण हासिल करने के लिए पूरे देश से बर्फ़ के टुकड़े इकट्ठा करने के लिए फेनिक्सियू पर्वत के विकास पर भरोसा किया। इतने वर्षों की कड़ी मेहनत व्यर्थ नहीं गई। आइस क्रिस्टल बो द्वारा जारी आत्मा ऊर्जा के कारण म्यू निंगज्यू ने अपनी खेती में बहुत तेज़ी से सुधार किया। वास्तव में, उससे आइस एलिमेंट सुपर लेवल के तीसरे स्तर तक आगे बढ़े हुए कुछ समय हो गया था, लेकिन खेती उसकी वास्तविक क्षमता का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकी। खेती में उसे अभी भी एक लंबा सफ़र तय करना था। सभी दिशाओं से बहती नदी की तरह बर्फ़ के तत्व बरसते रहे। इस समय, मो निंगजू को एक बार फिर लगा कि उसकी खेती की बाधाएँ ढीली हो रही हैं। हालाँकि, बैरियर के बाहर कुछ भी नहीं था। ऐसा लगा मानो वह आगे बढ़ रही हो। ये वैसा ही एहसास था जब वह बेसिक लेवल से इंटरमीडिएट और एडवांस्ड से सुपर लेवल तक आगे बढ़ी थी। हालाँकि, जिस चीज़ ने म्यू निंगजू को बेहद भ्रमित और आश्चर्यचकित कर दिया वह था निषिद्ध अभिशाप। क्या वह इस ठंडी और अनोखी दुनिया में खड़ी एक निषिद्ध जादूगरनी बन सकती है? यह असंभव था। यदि एक निषिद्ध जादूगर बनना इतना आसान होता तो इस दुनिया में इतने कम निषिद्ध जादूगर नहीं होते। अगर ऐसा था तो वह कौन सी शक्ति थी जो सुपर लेवल की बाधा को पार कर गई और वह किस नए क्षेत्र में प्रवेश करने वाली थी? मू निंगजू को लगा कि उसका आइस एलिमेंट स्टार सी बदल रहा है। कुल 2401 स्टार सन्स थे, जो मूल कक्षा से भटक गए और दूर अंधेरे में उड़ गए। जिन क्षेत्रों को उन्होंने पार किया वे सभी रोशन थे, जिससे कई शानदार तारों वाले पुल बन गए। म्यू निंगज्यू को नहीं पता था कि स्टार सन्स के असामान्य व्यवहार का क्या किया जाए। उसने जल्दी से अपने दिमाग से उनका पीछा किया और इन आज्ञाकारी स्टार सन्स का पीछा किया। एक ही समय में 2000 से अधिक स्टार सन्स पार हुए और कास्ट स्टार ब्रिज स्टार सागर से परे की दुनिया की ओर ले गया। जब म्यू निंगजू ने स्टार ब्रिज के साथ स्टार सन्स का पीछा किया तो वह एक उज्जवल और विशाल स्टार यूनिवर्स को देखकर आश्चर्यचकित रह गई। वहाँ स्टार सन्स बेहद उज्जवल थे और रोशनी से ये सब बहुत सपने जैसा लग रहा था। ऐसा प्रतीत होता है कि स्टार ब्रिज के दूसरी तरफ़ अनगिनत शक्तियाँ हैं और हज़ारों स्टार सन्स हैं जिन्हें वह भेज सकता है। दुर्भाग्य से अन्य स्टार यूनिवर्स म्यू निंगज्यू का नहीं था। उसने स्टार ब्रिज को ऐसे पार किया जैसे कोई दरवाज़ा खोल रहा हो। सुंदर और अंतहीन नई दुनिया एक प्रदर्शनी की तरह सामने आई जो देखने के लिए थी। क्या इसका मतलब यह है कि अगर मैं इस स्टार ब्रिज को पार कर स्टार यूनिवर्स के दूसरी तरफ़ पहुँच जाऊँ तो मैं एक निषिद्ध जादूगर बन जाऊँगा? मू निंगजू ने शांतिपूर्ण और विशाल तारा ब्रह्मांड को घूरते हुए बुदबुदाया। म्यू निंगज्यू को नहीं पता था कि स्टार सन्स के लिए पुल बनने का क्या मतलब है। एक व्यक्ति जितने लंबे समय तक खेती करता था, उसे उतने ही अधिक विकल्प चुनने पड़ते थे। हालाँकि ये घटना निस्संदेह मू निंगजू को बता रही थी कि उसकी वर्तमान खेती स्टार ब्रिज पर थी। वह सुपर से अलग हो गई 2401 स्टार सन्स के स्तर के दायरे और स्टार सन्स द्वारा गठित स्टार ब्रिज में कदम रखा। यदि वह दूसरी तरफ़ पहुँच गई तो वह एक निषिद्ध जादूगरनी बन जाएगी। लेकिन इस स्टार ब्रिज को पार करने के लिए मुझे क्या करना चाहिए?
सबसे पहले, म्यू निंगजू ने सोचा कि स्टार सन्स दूसरी तरफ़ स्टार यूनिवर्स की ओर उड़ गए और एक स्टार ब्रिज बनाया। लेकिन जब म्यू निंगज्यू ने उस पर कदम रखा तो उसने पाया कि सभी सितारे उल्टे थे। वे स्टार यूनिवर्स के दूसरी ओर से उसके पैरों तक उड़ गए। अगर वह दूसरी तरफ़ स्टार यूनिवर्स में जाने के लिए स्टार ब्रिज पर कदम रखने की कोशिश करती तो विपरीत दिशा में उड़ान भरने वाले ये स्टार सन्स उसे शुरुआती बिंदु पर वापस भेज देते। म्यू निंगजू की गति उस गति से कहीं धीमी थी जिस गति से इन स्टार सन्स ने उसे शुरुआती बिंदु पर वापस भेजा था। इसलिए स्टार ब्रिज पर चलना व्यर्थ था। म्यू निंगज्यू आसानी से हार मानने वालों में से नहीं थी। उसके पास एक विचार था। चूँकि स्टार ब्रिज 2401 आइस एलिमेंट स्टार सन्स से बना था जिससे वह परिचित थी, इसलिए वह उन्हें रोकने की कोशिश कर सकती थी। अतीत में, जादूगरों ने स्टार सन्स को अनियमित रूप से चलना बंद कर दिया था और उन्हें जादू को पूरा करने के लिए जादुई ऊर्जा संचारित करने के लिए आवश्यक पैटर्न में व्यवस्थित किया था। म्यू निंगज्यू की खेती के साथ उसके लिए ऐसा करना मुश्किल नहीं था। उसने हाई स्पीड स्टार सन्स को नियंत्रित करने पर ध्यान केंद्रित किया और उन्हें स्टार ब्रिज के रास्ते पर रोक दिया, जिससे 2401 स्टार सन्स से बना एक शांत स्टार ब्रिज बना। हालाँकि यह थोड़ा मुश्किल था, म्यू निंगजू ने इसे जितनी जल्दी हो सके किया। स्टार ब्रिज के सभी स्टार सन्स रुक गए। वे गतिहीन थे और इससे म्यू निंगजू को आशा मिली। उसने तुरंत दूसरी तरफ़ स्टार यूनिवर्स की ओर कदम बढ़ाने के लिए इस सही अवसर का लाभ उठाया। तारा पुल बहुत लंबा था और मू निंगजू की आत्मा केवल एक निश्चित गति से ही चल सकती थी। इससे पहले कि म्यू निंगजू स्टार ब्रिज के दसवें हिस्से को पार कर जाए, सभी स्थिर स्टार सन्स हिंसक रूप से कंपन करने लगे। स्टार सन्स को रोकने से बड़ी मात्रा में आध्यात्मिक शक्ति खर्च हुई। म्यू निंगज्यू की आध्यात्मिक शक्ति स्टार सन्स को इतनी देर तक रोकने के लिए पर्याप्त नहीं थी कि वह स्टार ब्रिज से दूसरी तरफ़ भाग सके। स्टार ब्रिज ध्वस्त हो गया और सभी स्टार सन्स उल्टे शुरुआती बिंदु पर लौट आए। उन्होंने म्यू निंगजू को भी शुरुआती बिंदु पर वापस भेज दिया। म्यू निंगजू को अचानक थकान महसूस हुई और उसे अपनी आध्यात्मिक दुनिया छोड़नी पड़ी। उसे थोड़ा चक्कर सा महसूस हुआ। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने स्टार सन्स को रोकने के लिए बहुत अधिक आध्यात्मिक बल खर्च किया था या क्योंकि उसने आगे बढ़ने के लिए बहुत कठिन प्रयास किया था। उसे अपनी ऊर्जा वापस पाने के लिए कुछ देर आराम करना पड़ा। म्यू निंगजू ने अपनी आँखें खोली और असीम ग्लेशियर दुनिया को देखा। उसे एहसास हुआ कि स्टार ब्रिज उसकी असली बाधा थी। दूसरी ओर स्टार यूनिवर्स तक पहुँचने के लिए स्टार ब्रिज को पार करना उसकी अगली सबसे बड़ी चुनौती बन जाएगी। अध्याय 2906 ईश्वर का उपहार चरम दक्षिण भूमि में बर्फ़ के तत्वों के कारण म्यू निंगज्यू जल्दी से ठीक हो सका। आइस क्रिस्टल बो को शुद्ध करते समय उन्होंने उसकी खोई हुई आध्यात्मिक शक्ति को पुनः प्राप्त करने में भी मदद की।
जल्द ही म्यू निंगजू ने फिर से अपनी आध्यात्मिक दुनिया में कदम रखा। इस बार वह पहले की तरह नहीं दौड़ी। आध्यात्मिक दुनिया में दौड़ने से बहुत अधिक शारीरिक ऊर्जा खर्च होती थी। यदि वह स्टार सन्स को अपने पैरों के नीचे नियंत्रित कर सकती है तो शायद वह इन स्टार सन्स को स्टार ब्रिज के दूसरी ओर भेजने के लिए नियंत्रित कर सकती है। वे स्टार सन्स एक व्यक्ति और स्टार सी वर्ल्ड के बीच सबसे महत्वपूर्ण कड़ी थे और उनका आंदोलन सभी जादू का स्रोत था। जब लोग स्टार सन्स को रोक सकते थे तो वे स्टार सन्स को आगे क्यों नहीं बढ़ा सकते थे विपरीत दिशा। अतीत में जादूगरों ने यह अभ्यास करने में बहुत लंबा समय बिताया था कि स्टार सन्स को कैसे रोका जाए, लेकिन म्यू निंगज्यू के पास एक नया विचार था। उन्होंने स्टार सन्स को उल्टा करने की कोशिश की। यह उल्टा आंदोलन पलटने जितना आसान नहीं था। उसे पहले सामान्य रूप से आगे बढ़ रहे स्टार सन्स को रोकना था और फिर उन्हें विपरीत दिशा में मोड़ना था। म्यू निंगजू ने पहले कभी इसे आजमाया नहीं था, लेकिन स्टार ब्रिज की विशेष प्रकृति के कारण उसे लगा कि यही एकमात्र तरीका है। म्यू निंगज्यू को अपनी खेती का रास्ता मिल गया। यह एक नया दरवाजा खोलने जैसा था। सुपर लेवल के तीसरे स्तर पर आगे बढ़ने के बाद म्यू निंगज्यू ने अन्य तत्वों की खेती पर ध्यान केंद्रित करने के अलावा खुद को सुधारने और बदलने के तरीके से अनजान रहने में काफी समय बिताया था। लेकिन उसने एक नई पद्धति और एक नई दुनिया की खोज की थी। हालाँकि वहाँ एक लंबा स्टार ब्रिज और नए बदलाव थे, लेकिन सफल होने के उनके संकल्प में कोई कमी नहीं थी। मू निंगजू ने चुपचाप अभ्यास किया। बर्फ के पहिए के दोनों ओर के मार्ग से कुछ आवाजें आ रही थीं। मुझे नहीं पता कि वह आदमी इतना घमंडी क्यों है। आखिरकार हम एक टीम हैं। भले ही हम बड़े हैं, फिर भी वह हमें ऐसे आदेश देता है मानो हम उसके छोटे सैनिक हों। Royal great mage Li Wenbin ने शिकायत की। क्या आप इसे नीचे रख सकते हैं? अगर उसने हमारी बात सुन ली तो हम मुसीबत में पड़ जाएँगे, व्हाइट पैंथर सममनर ने कहा। वह क्लियर फायर फॉर्मेशन में है, इसलिए वह हमारी बात नहीं सुनेगा। हम्फ, उसने कहा कि उसे अपनी ताकत बनाए रखने की जरूरत है क्योंकि वह एक निषिद्ध जादूगर है, इसलिए उसे लंबे समय तक क्लियर फायर फॉर्मेशन में रहना होगा। इस वजह से हम ठंड में बाहर रहने को मजबूर हैं। वह हमें नहीं बताएगा कि हमें क्या करने की जरूरत है और वह अहंकारी और रहस्यमय बना रहता है। क्या वह सचमुच सोचता है कि वह अपनी ताकत से एक निषिद्ध जादूगर बन गया है? नहीं, ऐसा इसलिए है क्योंकि उनका एक बड़ा समर्थक है। देश में कई लोग अपने सुपर लेवल के चरम पर हैं और फॉरबिडन मैजेस बनने के लिए उनसे अधिक योग्य हैं। वह ऐसा क्यों सोचता है कि उसे इतना दबंग होने का अधिकार है? ली वेनबिन ने क्रोधपूर्वक कहा। शुरुआत से ही वेई गुआंग के रवैये से कई लोग निराश थे। हालाँकि चूँकि वह एक निषिद्ध जादूगर था इसलिए वे इसे उजागर नहीं कर सके। अंटार्कटिक महाद्वीप में सभी के बर्फ आक्रमण सीमा में प्रवेश करने के बाद क्लियर फायर फॉर्मेशन के उपयोग के संबंध में संघर्ष हुए।
कोई भी बर्फ के आक्रमण से प्रताड़ित नहीं होना चाहता था। वे सभी अपने शरीर की गर्मी को सुरक्षित रखना चाहते थे। इस ठंडी और ठंडी दुनिया में बिताया गया हर अतिरिक्त मिनट किसी की आत्मा का एक हिस्सा खोने के बराबर था। केवल क्लियर फायर फॉर्मेशन ने गर्मी प्रदान की। हाय, शिकायत करना व्यर्थ है। चाहे कुछ भी हो, उसका निषिद्ध जादूगर बनना वास्तव में असाधारण है। वह बहुत योग्य होगा। अन्यथा फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन के बुरे लोग उसे इतना महत्व क्यों देंगे? ब्लैक पैंथर सममनर ने कहा। हम अगर मैं एक निषिद्ध जादूगर बन जाता हूँ तो मेरे भगवान का उपहार उससे कमजोर नहीं होगा, ली वेनबिन ने कहा। बड़े भाई, भगवान का उपहार क्या है? व्हाइट पैंथर छोटा था और उसे पता नहीं था कि वे क्या चर्चा कर रहे हैं। एक निषिद्ध जादूगर बनने के बाद जादूगर को एक शक्तिशाली और अद्वितीय जादुई भगवान का उपहार प्राप्त होता है, जो बुनियादी स्तर, मध्यवर्ती, उन्नत और सुपर स्तर में हमारे द्वारा हासिल की गई किसी भी क्षमता से बेहतर है। यह एक ईश्वर जैसी क्षमता है, ब्लैक पैंथर फुसफुसाए। फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन में भगवान का उपहार एक फॉरबिडन जादूगर की क्षमता निर्धारित करने की कुंजी थी। निषिद्ध जादूगर बनने के बाद वेई गुआन को प्राप्त ईश्वर का उपहार असाधारण था, जिसने उसे अन्य निषिद्ध जादूगरों के बीच भी खड़ा कर दिया। ये किस प्रकार की शक्ति है? व्हाइट पैंथर सममनर था जिज्ञासु। हम बिल्कुल नहीं जानते कि यह क्या है। प्रत्येक निषिद्ध जादूगर आसानी से अपने भगवान के सभी उपहारों को प्रकट नहीं करेगा। हालांकि मैंने सुना है कि यूरोप में एक प्रकाश तत्व निषिद्ध जादूगर है और उसके भगवान का उपहार सूरज की रोशनी को एक हथियार में बदलना है। सूरज की एक किरण भगवान की सजा का भाला है, सूरज की एक किरण एक लंबी लाल तलवार है और एक चिलचिलाती धूप जो पृथ्वी को रोशन करती है वह सौ मिलियन अग्नि तीर है, ब्लैक पैंथर सुमोना ने समझाया। वास्तव में ऐसा कोई व्यक्ति है। हर कोई उन्हें प्रकाश का पुत्र कहता है। वह यूरोप के शीर्ष पांच निषिद्ध जादूगरों में से एक है। ली वेनबिन ने सिर हिलाया। ऐसे व्यक्ति के प्रति उसका चेहरा प्रशंसा से चमक उठा। यह पागल है। इस मतलब है कि वह धूप वाले स्थान पर अजेय है। ये भगवान से अलग नहीं है। क्या कोई जादूगर इतने भयानक क्षेत्र तक पहुंच सकता है? व्हाइट पैंथर सममनर ने भयभीत होकर कहा। यदि भगवान का निषिद्ध जादूगर का उपहार इतना शक्तिशाली होता तो क्या दुनिया में कोई था जो ऐसे व्यक्ति से लड़ सकता था? यही कारण है कि भगवान का उपहार एक निषिद्ध जादूगर की ऊपरी सीमा निर्धारित कर सकता है। ये बिल्कुल जन्मजात प्रतिभा की तरह है। लेकिन जो व्यक्ति कड़ी मेहनत नहीं करता उसके लिए जन्मजात प्रतिभा बेकार है, भले ही उसकी प्रतिभा कितनी भी शक्तिशाली क्यों न हो। हालांकि यदि अच्छी पृष्ठभूमि, पर्याप्त संसाधन और प्रतिभा वाले लोग समान प्रयास करते हैं तो वे एक उच्च स्तर तक पहुंच जाएंगे जो समान स्तर के कई जादूगरों से आगे निकल जाएगा। वांग शुओ बाहर आए और बातचीत में शामिल हुए। क्या ये सच है कि प्रत्येक जादूगर जो निषिद्ध जादूगर बन जाता है उसे भगवान का उपहार मिलेगा? व्हाइट पैंथर को लगा कि उसने ज्ञान का एक नया द्वार खोल दिया है और उसने इन निपुण जादूगरों से सीखने के इस दुर्लभ अवसर का लाभ उठाया।
मुझे ऐसा लगता है, ब्लैक पैंथर सममनर इतना निश्चित नहीं था। वांग शुओ जानकार थे, हालाँकि वह केवल मुस्कुराए और कुछ नहीं बोले। यदि आप उत्सुक हैं तो आप वेई गुआंग से इसके बारे में पूछ सकते हैं, बशर्ते वह आपके संदेहों का उत्तर देने को तैयार हो, ली वेनबिन ने कहा। रहने भी दो, व्हाइट पैंथर सममनर ने शर्मिंदगी से अपना सिर खुजलाया। वेई गुआंग का साथ पाना बहुत मुश्किल था। भगवान के उपहार, म्यू निंगज्यू उनसे ज़्यादा दूर नहीं थी, इसलिए उसने सब कुछ सुना। उसने धीरे से अपना हाथ बढ़ाया और दर्जनों मीटर दूरी पर फैली बर्फ की चादर की ओर इशारा किया। बर्फ की चादर तुरंत सफेद कणों में बदल गई। हवा के एक झोंके ने बर्फ के टुकड़ों को झाग की तरह उड़ा दिया। वह अजीब है। हमने कुछ देर पहले ही इस रास्ते का पता लगाया था। वहां बर्फ की मोटी और लंबी चादर बिछी हुई थी। यह अचानक कैसे गायब हो गया? ब्लैक पैंथर ने भौहें सिकोड़ ली। अध्याय 2907 नेता कौन है? अंटार्कटिक की भूमि में सभी प्रकार की अजीब चीजें घटित हो सकती हैं। जब तक हमारे मार्ग में कोई समस्या नहीं है, हम चलते रहेंगे, वांग शुओ ने कहा। ऐसे क्षेत्रों के अस्तित्व के कारण जो प्रकाश को अपवर्तित करते हैं, भले ही वे हर इलाके और मील के पत्थर को रिकॉर्ड करते हों, परिवर्तन होने की संभावना थी। कई बार वांग शुओ ने देखा था कि चरम दक्षिण भूमि एक सीधा रास्ता नहीं था। यह एक जैविक दुनिया की तरह था। हिमनद प्लेट, हिम पर्वत दरार घाटी और सफेद शूट महाद्वीप सुप्त विशाल प्राणियों की तरह थे। यह अनजाने में उनके सामने और उनके पीछे प्रकट होगा और उन्हें अनजान बना देगा। अगर यहाँ अजीब चीजें घटे तो वांग शुओ को कोई आश्चर्य नहीं होगा। इसके अलावा यहाँ ऐसे कई जीव थे जो इतने शक्तिशाली थे कि उनकी ताकत कल्पना से भी अधिक थी। यदि ये जीव पहाड़ों और समुद्रों को हिलाना चाहते तो वे ऐसा करते। निर्धारित मार्ग पर जाने के बाद ब्लैक पैंथर सममनर ने उस स्थान का पता लगाना जारी रखा। इस बार वह घायल होकर लौटा। उसका खून बह रहा था। वह जम गया था और सफेद जैसा दिख रहा था। यह एक भूत है। उसे असहनीय दर्द भी हो रहा था। सौभाग्य से उनके पास यान लैन की टीम में एक हीलिंग मैच था जिसने समय पर ब्लैक पैंथर सममनर के घावों का इलाज किया। उसी समय वे गुआन क्लियर फायर फॉर्मेशन से बाहर आए। जब उसने घायल ब्लैक पैंथर सममनर को देखा तो उसकी भौहें चढ़ गईं। क्या हुआ? मुझे एक विशालकाय बर्फीले जानवर का सामना करना पड़ा। यह मेरे सामने खड़ा था, लेकिन इसकी आभा का पता लगाना ग्लेशियर जितना ही मुश्किल था। यदि ये तथ्य न होता कि मेरे डार्क स्टार को खतरे का आभास हो गया होता तो मैं जीवित वापस न आ पाता, ब्लैक पैंथर सममनर ने दर्द से कराहते हुए कहा। आपके पास खेती का अपेक्षाकृत उच्च स्तर है। आप विशाल बर्फीले जानवर से मुकाबला करने में सक्षम क्यों नहीं हो सके? वे गुआंग से पूछा। मुझे नहीं पता कि यह कौन सी प्रजाति है। इसने एक ही झटके में कई किलोमीटर तक फैले पूरे ग्लेशियर को चकनाचूर कर दिया। ये कम से कम एक शासक स्तर का प्राणी है, ब्लैक पैंथर सममनर ने कहा। हम अभी तक दूर भी नहीं आए हैं और आप पहले से ही एक शासक स्तर के प्राणी से मिल चुके हैं।
यान लैन आश्चर्य से चिल्लाए। वैसे भी हमें आगे बढ़ते समय सावधान रहना होगा। अपने छोटे भाई को आगे बढ़ने दो। हमारे पास ज़्यादा समय नहीं बचा है। वेई गुआंग ने आ सामान की ओर देखा। उन्होंने समय बताने के लिए सूर्य की दिशा का उपयोग किया। म्यू निंगज्यू सूर्य की दिशा पर बारीकी से ध्यान दे रहा था। सूरज कई दिनों से आसमान में चक्कर लगा रहा था। पिछले कुछ दिनों में आकाश में इसकी स्थिति थोड़ी कम हो गई थी और यह क्षितिज के नीचे डूबने के संकेत दे रहा था। जिस क्षण सूर्य क्षितिज में डूब गया, वो फिर नहीं उगेगा। वे शाश्वत अंधकार की भयावह स्थिति में घिरे रहेंगे। अकेले जाना उसके लिए बहुत खतरनाक है। आखिरकार, हम पहले ही विशाल बर्फीले जानवर के क्षेत्र में प्रवेश कर चुके हैं। कुछ और लोगों को भेजे ताकि वे एक दूसरे की रक्षा कर सके, म्यूनिंगज्यू ने कहा। जब व्हाइट पैंथर सममनर ने उसकी बातें सुनी तो वह उसकी ओर मुड़ा। व्हाइट पैंथर सममनर की खेती का स्तर उसके बड़े भाई जितना ऊँचा नहीं था। अगर वह अकेले खोजबीन करता तो शायद वह जीवित नहीं लौटता। ली वेनबिन, अपने दो लोगों को उसके साथ भेजो, वेई गुआंग ने कहा। ली वेनबिन ने सिर हिलाया। उन्होंने अपनी टीम से एक शैडो एलिमेंट मैच और एक विंड एलिमेंट मैच का चयन किया। ब्लैक पैंथर सममनर ने सुझाव दिया, जाने से पहले उन्हें क्लियर फायर फॉर्मेशन में गर्म होने दे ताकि वे वहाँ जमकर मर न जाएँ। वे अभी भी अच्छी स्थिति में हैं। उन्हें फॉर्मेशन में जाने की कोई जरूरत नहीं है। म्यू निंगजू अंदर जा सकता है और आराम कर सकता है। वेई गुआंग ब्लैक पैंथर सममनर से असहमत थे। वेई गुआंग को दूसरों के साथ चीजों पर चर्चा करना पसंद नहीं था। वह अपेक्षा करते थे कि सभी लोग उनकी बात माने। म्यू निंगज्यू ने क्लियर फायर फॉर्मेशन में प्रवेश किया। ये वास्तव में अंदर गर्म था। यान लैन को गठन में जाने देने से पहले वह केवल कुछ देर के लिए अंदर रुकी थी। ठंड उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकती थी, इसलिए उसे फॉर्मेशन पर कब्जा बनाए रखने की कोई जरूरत नहीं थी। क्या तुम सचमुच इससे ठीक हो? अगर तुम्हें कुछ भी होता है तो मैं परिणाम सहन नहीं कर सकता, यान लैन ने म्यूनिंगज्यू से फुसफुसाते हुए कहा। यह मेरे शरीर के कारण हो सकता है। मैं हमेशा अच्छी स्थिति में हूँ, म्यू निंगज्यू ने कहा। म्यू निंगज्यू ने यान लैन को इस तथ्य के बारे में बताने की योजना नहीं बनाई थी कि ठंड उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकती। म्यू निंगज्यू को हर बात दूसरों के साथ साझा करने की आदत नहीं थी। यात्रा अपने आप में एक रहस्य बनी रही, इसलिए कुछ बातें अपने तक ही रखना जरूरी था। यान लैन ने उसकी बातों पर संदेह नहीं किया और कृतज्ञतापूर्वक क्लियर फायर फॉर्मेशन में प्रवेश किया। म्यू निंगज्यू ने क्लियर फायर फॉर्मेशन केबिन नहीं छोड़ा। उसने अपनी आँखें बंद कर ली और संरचना के बाहर आराम करने लगी। ठंड के कारण यान लैन के होंठ बैंगनी हो गए थे। उसकी त्वचा पीला था। बर्फ ने उसकी त्वचा, मांसपेशियों और रक्त पर आक्रमण कर दिया था। यहाँ तक कि ठंड के कारण उसकी हड्डियाँ भी सख्त हो गई थीं। सौभाग्य से क्लियर फायर फॉर्मेशन धीरे धीरे ठंड के जहर को खत्म कर सकता है।
दो घंटे के बाद यान लैन ठीक हो गई। उसके गाल लाल हो गए थे। ठंड का असर खत्म हो गया था। उसने अपनी आँखें खोली और पाया कि म्यू निंगज्यू अभी भी संरचना के बाहर थी। म्यू निंगज्यू गरिमा में मुद्रा में बैठी। यान लैन ने उसके केंद्रित भाव को देखा। उसे यह स्वीकार करना पड़ा कि म्यू निंगज्यू बेदाग सुंदर थी। यहाँ तक कि एक महिला भी म्यू निंगज्यू की सुंदरता पर फिदा हो जाएगी। वह सचमुच परिपूर्ण है। मैं उसकी तरह खूबसूरत क्यों नहीं दिख सकती? यान लैन ने मन में सोचा। अचानक फॉर्मेशन केबिन के बाहर बहस होने लगी। म्यू निंगजू ने अपनी आँखें खोली। उसके रंग ढंग में रत्ती भर भी बदलाव का नामो निशान नहीं था। उसकी त्वचा अभी भी बर्फ की तरह सफेद थी। भले ही वह बर्फीली ठंडी दुनिया के बीच में थी, फिर भी वह पीली या कमजोर नहीं लग रही थी। यान लैन भ्रमित थी। उसे आश्चर्य हुआ कि म्यू निंगज्यू पर ठंड का असर क्यों नहीं हुआ। यान लैन लंबे समय तक क्लियर फायर फॉर्मेशन के अंदर रही थी। अधिकांश लोग क्लियर फायर फॉर्मेशन में स्वस्थ हुए बिना ही जमकर मर गए होंगे। बाहर कुछ हो रहा है, यान लैन ने कहा। आइए इसे जांचने चलें। दोनों महिलाएँ केबिन से बाहर चली गईं। उन्होंने डेक पर ब्लैक पैंथर सममनर और ली वेनबिन को देखा। वे वेई गुआंग से झगड़ रहे थे। हमारे पास ज्यादा समय नहीं बचा है। यदि वे अपना रास्ता भूल जाते हैं तो वे निश्चित रूप से हमारे पीछे छोड़े गए रास्तों के आधार पर जल्द ही हमें पकड़ लेंगे। अगर उन्हें कुछ हो जाए तो जाकर उन्हें ढूंढना व्यर्थ है। हम किसी धूप वाले बगीचे के अंदर नहीं हैं। वेई गुआंग ने गंभीरता से कहा, यहाँ बिताया गया प्रत्येक अतिरिक्त दिन सभी के जीवन को और भी अधिक खतरे में डाल देगा। वे बहस के बीच में थे। वेई गुआंग ने बातचीत की कोई गुंजाइश नहीं दिखाई। यान लैन ने म्यू निंगजू से फुसफुसा कर कहा, तीनों जो रास्ता तलाशने निकले थे, अभी तक वापस नहीं आए हैं। वेई गुआंग ने मार्ग खोजने के लिए एक अन्य व्यक्ति को भेजा। उनका इरादा उन तीनों के लौटने का इंतजार करने का नहीं है। चलो वहां चलते हैं, म्यू निंगज्यू ने कहा। जब ब्लैक पैंथर सममनर ने म्यू निंगजू को अपनी ओर आते देखा तो उसने उसकी ओर ऐसे देखा जैसे वह उसे बचा सकती है। उन्होंने पूरी स्थिति बताई, मैं नेता हूँ, मैं तय करूंगा कि वहां कैसे जाना है। आपको उससे सलाह लेने की जरूरत नहीं है, वेई गुआंग ने ठंडे स्वर में कहा। मैजिक एसोसिएशन ने ही मुझे भर्ती किया था। यदि आप इस टीम के नेता नहीं बनना चाहते तो अब वापस जा सकते हैं। मैं शेष मार्ग स्वयं ही पूरा कर लूंगा, म्यू निंगज्यू ने खंडन किया। अध्याय 2908 विद्रोही पवन तत्व। जब दूसरों ने उसकी बातें सुनी तो वे उसकी ओर देखने लगे। यहाँ तक कि वेई गुआंग भी दंग रह गए। मू निंगज्यू ने पूरी यात्रा के दौरान ज्यादा बात नहीं की थी। वेई गुआंग ने मान लिया था कि वह सब कुछ उस पर छोड़ने को तैयार है ताकि वह five continents magic association alliance द्वारा सौंपे गए अपने भर्ती कार्य को पूरा कर सके। किसी ने सोचा न था कि वह उसका इतने सीधे सरल ढंग से खंडन कर देगी। क्या युवा लोग एक टीम के रूप में इसी तरह संवाद करते हैं? वांग शुओ ने इस्तीफे में अपना सिर हिलाया। वेई गुआंग ने दूसरों के साथ चर्चा किए बिना सभी निर्णय स्वयं लिए।
इस बीच म्यू निंगज्यू के शब्द उससे ये कहने के समान थे कि यदि वह वह काम करने के लिए तैयार नहीं है जो उसे करना चाहिए था तो वह भाग जाए। वेई गुआंग एक निषिद्ध जादूगर था। म्यू निंगज्यू ने जिस तरह से उससे बात की, उसमें सम्मान का जरा भी संकेत नहीं दिखा। ऐसा लगता था मानो यह निषिद्ध जादूगर उन अन्य लोगों से अलग नहीं था जो उसके खिलाफ गए थे। वेई गुआंग परेशान दिख रहे थे। वह अहंकारी था, इसलिए उसे स्वाभाविक रूप से बुरा लगा जब उसने उसे भीड़ के सामने खड़ा कर दिया तो वह शर्मिंदा नहीं हुई। वरिष्ठ, मेरा मानना है कि म्यू निंगज्यू का मतलब ये था कि हमें एक्सट्रीम साउथ फॉरबिडन लैंड में एक साथ काम करना चाहिए। हम एक ही नाव में हैं और हम एक टीम हैं। हम टीम के सदस्यों को यूँ ही पीछे नहीं छोड़ सकते। यान लैन ने तुरंत माहौल को शांत करने की कोशिश की। मैं उनकी तलाश के लिए किसी को भेजूँगा। आपको आइस व्हील फ्लाइंग बोट के साथ आगे बढ़ना होगा। हमें अब और देर नहीं करनी चाहिए। वेई गुआंग ने अपना गुस्सा रोक लिया। मैं उनका इंतजार करना चाहता हूँ, म्यू निंगज्यू ने कहा। जैसा कि मैंने पहले उल्लेख किया है, मैं किसी को उनकी खोज करने के लिए नियुक्त करूँगा। मैं या तो उन्हें जीवित वापस लाऊँगा या उनकी लाशें वापस ले जाऊँगा। क्या आप इससे संतुष्ट होंगे? वेई गुआंग को तोड़ दिया। उनके पीछे गोधूली बादलों का एक समूह संघनित हो गया। गोधूली का समय सामान्य से भिन्न था। यह इतना अंधेरा था मानो कोई अदृश्य हाथ धीरे धीरे पीछे से उन पर दबाव डाल रहा हो। उनके सामने सड़क पर सूरज चमक रहा था। सफेद ग्लेशियर की दुनिया में धूप फैल गई। ये पवित्र और पवित्र लग रहा था। दृश्य राजसी और शानदार था। गोधूली बादलों का समूह धीरे धीरे उन पर हावी हो गया। खतरा मंडराने लगा। कोई बता सकता है कि वे गुआंग समय के बारे में बहुत खास थे। प्रस्थान से पहले उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि एक्सट्रीम साउथ लैंड उनकी उम्मीदों से इतना बदतर होगा। जैसे जैसे वे आगे बढ़े, उन्हें एहसास हुआ कि यात्रा कहीं अधिक चुनौतीपूर्ण थी और उनकी अपेक्षा से अधिक समय लगा। शॉर्टकट हिमानी पर्वत श्रृंखला में एक दरार थी। दरार बीजान्टिन पर्वतों से लेकर उनके गंतव्य तक शुरू हुई। हिमनद दरार इतनी विशाल और चौड़ी थी कि ये 10 किलोमीटर से भी अधिक दूरी तक फैली हुई थी। यह एक छोटे मैदान या घाटी जैसा दिखता था। ये सबसे संकरा इलाका था। वह गुफा की तरह अंधेरा, गहरा और उदास था। आइस व्हील फ्लाइंग बोट संभवतः आधे रास्ते में दुर्घटनाग्रस्त हो जाएगी और आगे नहीं बढ़ेगी। दरार के माध्यम से प्रवेश करने के बाद वहां एक हरी नदी थी। पानी बहुत धीरे धीरे बहता था। सतह पर शायद ही कोई लहर थी। कुछ टूटे हुए टुकड़े नदी पर तैरने लगे। वे इस बात को लेकर उत्सुक थे कि पानी जमता क्यों नहीं। क्या इसका हिमाक अधिक हो सकता है? आइस व्हील फ्लाइंग बोट की गति तेज हो गई और जल्द ही उसने पाँच या छह किलोमीटर की दूरी तय की। नदी उतनी शांत नहीं थी जितनी दिखती थी। आइस व्हील फ्लाइंग बोट के पास कुछ पारभासी आकृतियां एकत्रित हुई। वे भूतों की तरह चलते थे। मू निंगजू और उसका समूह पानी के नीचे तैरते समय अपना असली रूप स्पष्ट रूप से नहीं देख सके। हालांकि उन्हें आइस व्हील फ्लाइंग बोट के आसपास तीव्र हाड़कंपा देने वाली ठंडक महसूस हुई। ये प्रेत दानव है। वांग शुओ हैरान रह गया और बहुत तत्परता के साथ दूसरों पर चिल्लाया।
वेई गुआंग ने बहुत पहले पानी के नीचे फैंटम राक्षसों को देखा था। उसकी भौहों के बीच एक लाल भूरे रंग की आग का पैटर्न दिखाई दिया। उसकी नज़र एकदम तेज हो गई। नदी पर एक गहरे बैंगनी रंग की पवित्र ज्वाला प्रकट हुई। पवित्र ज्वाला एक विशाल मुँह वाले राक्षस के समान थी। इसने पानी के नीचे छिपे प्रेत राक्षसों को अपनी चपेट में ले लिया। प्रेत दानव इतने डर गए कि वे भाग गए। उनमें से कई लोग बर्फीले पानी से बाहर निकले और आसपास की बर्फ की चट्टानों से टकरा गए। उनमें से अधिकांश पवित्र ज्वाला द्वारा नष्ट कर दिए गए और राख में बदल गए। कचरा। वेई गुआंग ने उन प्राणियों पर तिरस्कारपूर्वक कटाक्ष किया। आमतौर पर अग्नि तत्व की जादुई शक्ति ऐसे बर्फीले वातावरण में दब जाएगी। हालाँकि वेई गुआंग एक यादृच्छिक जादू करके हिमनदी नदी को पिघला सकता है। आइस व्हील फ्लाइंग बोट आगे बढ़ती रही और दरार के अंदर एक संकरी जगह पर पहुँच गई। सौ मीटर ऊपर बर्फ की दीवार पर सूरज की रोशनी चमक रही थी। भूमि किरणें अपवर्तित होकर सामने बर्फ की दीवार पर परावर्तित हुई। ये बार बार अपवर्तित और परावर्तित होता रहा जब तक कि ये दरारों के अंदर नदी पर स्थिर नहीं हो गया। रोशनी अब गर्मागर्म नहीं रही बल्कि कुछ अजीब और गहरे हरे रंग में बदल गई। गहरे हरे रंग की दरार के अंदर की हवा गंदी थी, जिससे सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। सामने से बर्फीली ठंडी हवा चली। नदी के पानी में हलचल मच गई। आइस व्हील फ्लाइंग बोट आगे नहीं बढ़ी। इसके बजाय ये धीरे धीरे पीछे की ओर चला गया। वे गुआंग के सहायक पवन तत्व जादूगर थे। उन्होंने हवा की दिशा में हेरफेर करने की कोशिश की। जैसे ही उन्होंने जादू किया, भयानक हवा ने उन पर पलटवार किया और उन्हें दरार से टकराकर तोड़ दिया। भीड़ हैरान थी। वह कैसी अजीब हवा थी। यह इतना शक्तिशाली था कि इसने पवन तत्व के जादूगरों को जादू करने से रोक दिया। भले ही वेई गुआंग एक निषिद्ध जादूगर था, वह इस स्थिति में कुछ नहीं कर सका। वह बस इतना कर सकता था कि हवा में बह गए जादूगरों को वापस पा सके। म्यू निंगज्यू एक पवन तत्व जादूगर भी था। उसे दरार के अंदर बर्फीली हवा के भीतर अजीबता का एहसास हुआ। उसने अपनी आँखें बंद कर ली और बेचैन वायु तत्वों से संवाद करने की कोशिश की। दरार के अंदर पवन तत्व बहुत मजबूत था। यदि वे ऐसे वातावरण में पवन तत्व का जादू करते हैं तो शक्ति का प्रभाव कई गुना बढ़ जाएगा। लेकिन पवन तत्व के जादूगरों को प्रतिक्रिया का सामना क्यों करना पड़ा? हालाँकि पवन तत्व शुद्ध और मजबूत था, फिर भी वह मिलनसार था। म्यू निंगजू ने अपनी मानसिक स्थिति के अंदर एक नक्षत्र तैयार किया। उसने पवन तत्व के साथ आइस व्हील फ्लाइंग बोट के लिए विंग्स ऑफ सेल को आकार देने की कोशिश की। हालाँकि जब उसने पवन तत्व को अपनी ओर खींचा तो सभी पवन तत्व ने उस पर हमला कर दिया। उसने तेजी से प्रतिक्रिया व्यक्त की। वह पीछे की ओर सरक गई। जब वह डेक से बाहर निकली तो म्यू निंगजू ने तेज बर्फीली हवा के बीच में आंधी से बनी एक मजबूत भुजा की रूपरेखा देखी। इसने डेक पर बेरहमी से प्रहार किया। हर कोई स्तब्ध रह गया। उन्हें नहीं पता था कि कौन सा जीव उन पर हमला कर रहा है। जैसे ही वे जवाबी कार्रवाई करने वाले थे, हवा का झोंका हवा के तेज झोंके में बदल गया और आइस व्हील फ्लाइंग बोट को पार कर गया।
क्या चल रहा है? क्या तुमने वह चीज़ देखी जिसने तुम पर हमला किया? वेई गुआंग ने तुरंत पूछा। हवा के अंदर राक्षसी आत्माएँ हैं। उन्होंने पवन तत्व को नियंत्रित किया। जब पवन तत्व जादूगरों ने जादू किया तो राक्षस आत्माओं ने पवन तत्व को एक हिंसक आत्मा में बदल दिया और पवन तत्व जादूगरों पर हमला कर दिया, म्यू निंगक्सू ने समझाया। पवन तत्व अब तटस्थ नहीं था। इसका एक आक्रामक पक्ष था। अध्याय 2909 ice elf queen Wei Guang के शब्दों ने म्यू निंगाजू को प्रबोध कर दिया। उसने पवन तत्व की आक्रामकता से छुटकारा पाने के लिए बर्फ़ तत्व को नियंत्रित करने की अपनी क्षमता का उपयोग करने का प्रयास किया। जल्द ही हवा बर्फ़ और बर्फ़ से भर गई। वे पहले से ही बर्फीली ठंडी दुनिया में थे, इस प्रकार वह आसानी से अपने आइस एलिमेंट जादू को सघन कर सकती है। यदि वह एक मज़बूत जादू करती तो वह हवा की बर्फीली घाटी को जमा सकती थी। विधि काम करती है। हवा अब पहले जैसी तेज नहीं रही। ली वेनबिन ने कहा। आइस एलिमेंट मैजेस ने म्यू निंगज्यू को असमंजस में देखा। इस क्षेत्र में हिम तत्व को नियंत्रित करने में भी उन्हें कठिनाई हुई। यहाँ का बर्फ़ तत्व बाहर की तुलना में कहीं अधिक आक्रामक था। तत्व को अपनी बात मानने के लिए उन्हें ज़बरदस्त मानसिक ऊर्जा खर्च करनी पड़ी ताकि वे अपनी इच्छा के अनुसार उसमें हेरफेर कर सकें। यहाँ के बर्फ़ तत्व को दूसरों के साथ साझा नहीं किया जा सकता है। आइस एलिमेंट का स्वभाव अलग थलग और अहंकारी था। इसने चरम दक्षिण भूमि के बाहर से आए जादूगरों की आज्ञा मानने से इनकार कर दिया। हालाँकि ये काम कर गया म्यू निंगज्यू के लिए अलग ढंग से। क्या इसका संबंध आपकी प्राकृतिक प्रतिभा से है? क्या आपको बर्फ़ तत्व से विशेष लगाव है? एक आइस एलिमेंट रॉयल मैच से पूछा। मुझे ऐसा लगता है। मू निंगज्यू भी निश्चित नहीं थी। आखिरकार उन्होंने विद्रोही पवन तत्व मुद्दे को हल कर लिया और सड़क साफ़ कर दी। आइस व्हील फ्लाइंग बोट के दूर तक जाने से पहले उनके पीछे से किसी ने चिल्लाया। वे गुआन के लोगों ने लापता जादूगरों को ढूंढ लिया था और उन्हें वापस ले आए थे। म्यू निंगाजू ने बर्फ़ सफ़ेद पैंथर को देखा। इसकी पीठ पर एक बेहोश जादूगर सवार था। यान लैन और लॉजिस्टिक्स के कई लोग उन्हें केबिन तक ले गए। उन्होंने व्हाइट पैंथर सममनर का इलाज किया। अजीब बात यह है कि बेहोश जादूगर घायल नहीं हुए थे, फिर भी वे बेहोशी की स्थिति में आ गए थे। उनकी खालें जम गई थीं और ग्रेनाइट की तरह सख्त हो गई थीं। उन्होंने एक कठोर और बर्फीली ठंडी नेक्रोटिक गैस उत्सर्जित की। यान लैन और उसके समूह ने घायल जादूगरों के लिए क्लियर फायर फॉर्मेशन छोड़ दिया। वेई गुआंग ने उन लोगों से पूछताछ की जो अभी भी अच्छी स्थिति में थे। उन्होंने उससे कहा कि उन्हें भी नहीं पता कि उन पर कैसे हमला किया गया। उन्होंने जीव को नहीं देखा। वे प्रकाश के अपवर्तन के बीच अचानक बेहोश होकर खो गए थे। दरार के अंदर प्रकाश का अपवर्तन इस स्थिति में महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता है। अब आगे बढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग ड्यूटी से बाहर हैं वे अच्छा आराम कर सकते हैं।
इस बीच, जो लोग गश्त ड्यूटी पर हैं उन्हें सतर्क रहना चाहिए। इस भूथा जगह पर कुछ भी हो सकता है, वेई गुआंग ने भीड़ से कहा। तत्वों को साझा नहीं किया जा सका। इन शब्दों ने म्यू निंगजू को प्रेरित किया था। उसकी आइस एलिमेंट अलौकिक शक्ति उसके सभी दुश्मन के आइस एलिमेंट जादू को कुचलने में सक्षम थी। इस स्थान पर उसके बर्फ़ तत्व पर उसका पूर्ण नियंत्रण था। हालाँकि, उसकी शक्ति उसके दुश्मन को दूसरों पर हमला करने के लिए आइस एलिमेंट जादू का उपयोग करने से नहीं रोक सकी। क्या वह अपने दुश्मन के खिलाफ एक प्रभावी प्रहार कर सकती है यदि वह बर्फ़ तत्व को स्वयं नियंत्रित करने की कोशिश करती है, या यहाँ तक कि उसे संकीर्ण घाटी के अंदर पवन तत्व की तरह विद्रोह करने के लिए प्रेरित करती है जो आक्रामक हो गया था और उन पर हमला कर दिया था। म्यू निंगक्सियू निश्चित रूप से देना चाहता था, यह एक प्रयास है। पूर्णतया निषिद्ध क्षेत्र में उसे बर्फ़ तत्व को अपनी बात माननी पड़ी। अन्य सभी मनुष्य और प्राणी जो इस वातावरण में अपना जादू चलाने की इच्छाधारी सोच रखते थे, उन्हें एक हिंसक प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा। यदि यह अतीत होता तो म्यू निंगज्यू का बर्फ़ तत्व पर इतना मज़बूत नियंत्रण नहीं होता। आखिरकार केवल वही जिन्होंने निषिद्ध अभिशाप प्राप्त किया था, तत्वों को इतनी पूर्णता से नियंत्रित कर सकते थे। हालाँकि न्यू स्टार ब्रिज में स्टार सन्स के प्रक्षेप पथ को उल्टने की कोशिश करने के बाद म्यू निंगज्यू ने और अधिक शक्तिशाली क्षमता हासिल कर ली थी, जो आइस एलिमेंट के लिए उसकी पूर्ण आत्मीयता थी। अतीत में जादूगरों को स्वर्ग और पृथ्वी के बीच विभिन्न तत्वों की मदद से एक जादू को पूरा करने के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में अपने शरीर पर ज्योतिषीय संकेत खींचने पड़ते थे। लेकिन किसी कारण से बिना किसी स्टार पैटर्न, स्टार तारामंडल या स्टार पैलेस का निर्माण किए आइस एलिमेंट जादू म्यू निंगक्सियू की हथेली पर दिखाई दिया। तत्वों के साथ संचार के माध्यम के रूप में उन्हें अब स्टार सन्स की मदद की आवश्यकता नहीं रही। उसे बस अपने मन से जुड़ने की ज़रूरत थी। इसके अलावा 2401 स्टार सन्स एक स्टार ब्रिज में तब्दील हो गए थे। इसकी संभावना नहीं थी कि वे एक स्टार पैलेस में तब्दील हो जाएँगे। उन्होंने स्टार डोमेन के माध्यम से स्टार स्काई ब्रिज में मार्च किया। म्यू निंगजू ने अपनी आइस एलिमेंट शक्ति में भारी बदलाव महसूस किया। उसे ऐसा महसूस हुआ मानो उसके लिए सब कुछ नया हो गया हो। उसे और अधिक अन्वेषण और अभ्यास करना था। पूर्ण निषिद्ध क्षेत्र, विद्रोही तत्व इसे ध्यान में रखते हुए म्यू निंगाजू ने तुरंत इसे अभ्यास में डाल दिया। उसने पूर्ण निषिद्ध क्षेत्र का निर्माण किया और आइस व्हील फ्लाइंग बोट पर आइस एलिमेंट जादूगरों को उसके साथ सहयोग करने दिया। ली वेनबिन और वांग शुओ ने असमंजस में म्यू निंगज्यू की ओर देखा। उन्हें आश्चर्य हुआ कि वह ऐसे माहौल में अपनी खेती पर कैसे ध्यान केंद्रित कर सकती है। क्या उसे शहर में इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए? हम किस स्तर के जादू का उपयोग करते हैं? क्या हम सुपर लेवल या एडवांस्ड जादू करते हैं? शाही जादूगरों से पूछा। म्यू निंगाजू ने कहा, उन्नत काम करेगा। भूरे रंग की भालू टोपी पहने एक व्यक्ति ने कहा, तब मैं आइस बाउंड कॉफिन का उपयोग करूँगा। उन्होंने स्टार ऑर्बिट को स्पष्ट किया और स्टार पैटर्न बनाया। एक उन्नत आइस एलिमेंट स्टार तारामंडल ने कुछ ही सेकंड में भूरे भालू टोपी वाले व्यक्ति को घेर लिया।
उसी समय क्रिस्टल के मोटे टुकड़े जो सफ़ेद स्टील से मिलते जुलते थे, उसके सिर के ऊपर संघनित हो गए। हालाँकि भूरे रंग की भालू टोपी पहने व्यक्ति की अभिव्यक्ति जैसे ही बदल गई, उसने क्रिस्टल के संघनन की उपस्थिति देखी। अगले ही पल उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी छाती पर कोई चीज टकराए हो और वह कुछ कदम पीछे हट गया। उसके पैर और छाती अकड़ गए, यहाँ तक कि उसकी भुजाएँ भी अकड़ने लगी। आइसबाउंड ताबूत उसके सिर के ऊपर दिखाई नहीं दिया या लक्ष्य पर हमला नहीं किया। इसके बजाय बर्फ से ढका ताबूत जम गया था और उसे अंदर फंसा दिया था। भूरे भालू की टोपी वाला आदमी चौंक गया। उसने तुरंत अपना जादू बंद कर दिया। फिर वह अविश्वास में म्यू निंगज्यू की ओर मुड़ा। म्यू निंगज्यू निश्चल रही। वह केवल उसके शरीर में होने वाले बदलावों को देखती रही। बर्फ तत्व प्रतिक्रिया देता है, भूरे भालू की टोपी पहने आदमी ने चिल्लाकर कहा। उसे पहले कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ था। भले ही वर्तमान परिवेश में बर्फ तत्व अनुकूल नहीं था, अगर वह इसे संचालित करने पर ध्यान केंद्रित करता तो वह अभी भी नियमित जादू कर सकता था। यहाँ तक कि आइस एलिमेंट ने भी उसके खिलाफ विद्रोह कर दिया था। भूरे भालू की टोपी वाला व्यक्ति भी एक पवन तत्व जादूगर था। उन्हें कुछ समय पहले ही विंड एलिमेंट से प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा था। आपने स्वयं तत्व पर कब्जा करना कैसे सीखा? वेई गुआंग उसके पास चला गया। वह भी उतना ही आश्चर्यचकित लग रहा था। वेई गुआंग आमतौर पर इस प्रकार के अभ्यास में रुचि नहीं दिखाते थे। हालाँकि आइस एलिमेंट को जादूगर के विरुद्ध प्रतिक्रिया करते हुए देखने के बाद वह उत्सुक था। ये कैसे काम करता है? क्या इसका मतलब यह है कि यदि वह आसपास है तो बर्फ तत्व के जादूगर जादू नहीं कर सकते हैं, और यदि वे जादू करने पर जोर देते हैं तो तत्व द्वारा उन पर हमला किया जाएगा? अन्य बर्फ तत्व जादूगरों ने आश्चर्य से पूछा। उन्हें इस बात पर पूरा विश्वास नहीं हुआ। उन्होंने स्वयं बर्फ तत्व का जादू डालने का प्रयास किया। बहुत जल्द उन्हें एहसास हुआ कि भले ही उन्होंने बर्फ तत्व का सबसे निचला स्तर, जिसे आइस स्प्रेड कहा जाता है, डाला था, फिर भी उन पर बर्फ तत्व द्वारा हमला किया गया था। ये तो बहुत ज्यादा था। अधिकांश लोगों ने कहा कि जादूगर तत्वों के गुलाम थे, लेकिन म्यू निंगज्यू एक आइस एल्फ क्वीन की तरह थी जो आइस एलिमेंट को बिना शर्त नियंत्रित कर सकती थी। अध्याय 2910 एक्सट्रीम साउथ ग्रेव्स। उन्हें ये स्वीकार करना पड़ा कि कुछ लोग जादू के क्षेत्र में इतने शक्तिशाली थे कि वे दूसरों को ईर्ष्यालु बना देते थे। टीम को भयानक मौसम का सामना करना पड़ा। जिन लोगों के पास फुर्सत का समय कम था, उन्होंने अपनी ताकत सुधारने की जहमत नहीं उठाई। लेकिन म्यू निंगज्यू अलग थी। उन्होंने स्थिति का अवलोकन किया। उन्होंने अपने साधना पथ को एक नई मानसिकता के साथ बदल दिया जिसे किसी और ने आजमाने की जहमत नहीं उठाई। वास्तव में वह अपने साथियों से आगे निकल गई थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने अपनी साधना का अभ्यास कभी नहीं छोड़ा। भीड़ म्यू निंगजू की नई क्षमता से ईर्ष्या करने लगी। उसकी क्षमता ने उसे आइस एलिमेंट मैजेस के सामने अपराजय बना दिया। आइस एलिमेंट मैजेस कैश से पहले अपने मंत्रों के लिए उन्हें पहले उसकी स्वीकृति प्राप्त करनी थी, अन्यथा बर्फ तत्व विद्रोह कर देता। दुर्भाग्य से ये क्षमता अभी भी भगवान के उपहार से बहुत कम है।
ये वास्तव में निषिद्ध अभिशाप के नीचे के जादू को दबा सकता है, लेकिन यह निषिद्ध अभिशाप स्तर में एक बहुत ही सामान्य क्षमता है, वेई गुआंग ने अपना सिर हिलाते हुए कहा। वेई गुआंग, हर कोई निषिद्ध जादूगर नहीं बन सकता। म्यू निंगज्यू की उम्र के किसी व्यक्ति का आइस एलिमेंट में सर्वोच्च ग्रेड प्राप्त करना, साथ ही ऐसी रहस्यमय आइस एलिमेंट क्षमता का होना दुर्लभ माना जाता है। वांग शुओ हंसे। निषिद्ध अभिशाप निषिद्ध अभिशाप कन्वेंशन द्वारा बंधा हुआ था। इसने तय किया कि निषिद्ध जादूगर किसी भी धर्मनिरपेक्ष मामले में शामिल या भाग नहीं लेंगे। म्यू निंगज्यू ने जिस क्षमता में महारत हासिल की थी वह सर्वोच्च थी। वे हमेशा उसकी शक्ति को एक निषिद्ध जादूगर के दृष्टिकोण से नहीं माप सकते थे। एक्सट्रीम साउथ लैंड एक निषिद्ध भूमि है। यहाँ तक कि निषिद्ध जादूगरों को भी ऐसे वातावरण में जीवित रहने में कठिनाई होती है। आप जानते हैं कि दुनिया विभिन्न आपदाओं के बीच में है और निषिद्ध अभिशाप ही एकमात्र मंत्र है जो वास्तव में इस दुनिया में बदलाव ला सकता है। आप ये कहने वाले कौन होते हैं कि आप अपने भाग्य को स्वयं नियंत्रित कर सकते हैं, जब तक कि आपदा सीधे आप पर न पड़े? क्या आप गंभीरता से सोच रहे हैं कि हम शांतिपूर्ण युग में रह रहे हैं? क्या आपको लगता है कि आप अभी भी शहर में शांति से सो सकते हैं और कुछ बेकार जादुई अकादमिक बहस का आयोजन कर सकते हैं? वेई गुआंग ने वांग शुओ पर छींटाकशी की। आप ठीक कह रहे हैं। हम रेत के बीच बस कुछ दाने हैं। लहरें हमें आसानी से बहा ले जा सकती हैं। इस बीच, आप वह चट्टान है जो बहती हुई धारा के बीच में मजबूती से खड़ी हो सकती है और धारा के पानी को विभाजित भी कर सकती है, वांग शुओ ने व्यंग्यात्मक ढंग से कहा। ग्रेट रिफ्ट से गुजरने के बाद वांग शुओ असहज दिखे। पिछले क्षेत्र सिर्फ़ दक्षिणी ध्रुव के किनारे थे। इस बार वे वास्तविक निषिद्ध भूमि पर आए थे। कुछ किलोमीटर की यात्रा के बाद आइस व्हील फ्लाइंग बोट को एक गंभीर समस्या का सामना करना पड़ा। सभी हिस्से और मशीनें इस हद तक जम गईं कि वे अब काम नहीं कर सकती। आइस व्हील फ्लाइंग बोट को मोटी बर्फ़ की सतह पर चलने के लिए कई जादूगरों को एक ही समय में जादू करना पड़ा। बर्फ़ की सतह असमान और दांतेदार थी। ग्रेट रिफ्ट से हवा फिर से उनकी ओर बह गई। हवा ने उस स्थान को भर दिया और भयावह बर्फ़ और बर्फबारी के साथ मिल गई। उन्होंने एक भयावह बर्फीला तूफ़ान बनाया। वेई गुआंग और उनके समूह ने खुद को एक इंच भी आगे बढ़ने में असमर्थ पाया। आइस व्हील फ्लाइंग बोट ही उनका एकमात्र आश्रय था। आइस व्हील फ्लाइंग बोट को अपनी जगह पर जमने और पत्थर की मूर्ति में बदलने में ज़्यादा समय नहीं लगा। यह आसपास के ग्लेशियरों का हिस्सा बन गया। जिस गति से सब कुछ जम गया वह इससे मुक्त होने की उनकी क्षमता से भी तेज थी। जब उन्हें लगा कि आखिरकार वे बर्फीले तूफ़ान की सफ़ाई से बच गए हैं तो वे खुद को इतनी मोटाई की बर्फ़ श्रृंखला के बीच में जमे हुए पाकर घबरा गए।
जल्दी करो, हमें बर्फ तोड़नी होगी, अन्यथा हम हमेशा के लिए यहीं फंसे रहेंगे। वांग शुओ चिल्लाया। केबिन पाले से भर गया था। कई जादूगर रजाई के नीचे दुबके हुए थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि बाकी लोगों ने उन्हें जगाने की कितनी कोशिश की, जादूगर लकड़ी की तरह सो गए, ये बहुत खतरनाक था। बर्फीली ठंडी जमीन पर लट्ठे की तरह सोना मौत से अलग नहीं था। इससे पहले कि उनके महत्वपूर्ण अंग काम करना बंद कर दें, वेई गुआंग और उनके समूह को जादूगरों को जगाना पड़ा। क्लियर फायर फॉर्मेशन कैसा है? वेई गुआंग से पूछा। काम नहीं कर रहा। आइस व्हील फ्लाइंग बोट को मुफ्त में तोड़ना मुश्किल है। बाकियों को बुलाओ, हमें एक साथ बर्फ तोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। ली वेनबिन चिल्लाया। धत्तेरी की, क्लियर फायर फॉर्मेशन के बिना हम सभी पीड़ा में मर जाएंगे। वेई गुआंग ने झुंझलाहट में कहा। बर्फ तोड़ने के बाद हम वापस लौटेंगे, वांग शुओ ने कहा। असंभव, हमें दक्षिणी ध्रुव स्टेशन पर पहुंचने तक का आगे बढ़ते रहना होगा, वेई गुआंग ने दृढ़ता से कहा। उन्होंने सभी को जगाया और बर्फ तोड़ना शुरू कर दिया। बर्फ बहुत मोटी थी। ये समुद्र के नीचे की चट्टानों से कहीं अधिक कठोर थी। सभी ने बारी बारी से जादू टोना किया। फिर भी वे थक गए थे। धूल में परिवर्तित हो जाओ। म्यू निंगज्यू ने पूर्ण निषिद्ध क्षेत्र का जादू चलाया और ठोस बर्फ को सफेद बर्फ की धूल में बदल दिया। अगले ही पल विशाल जमी हुई पर्वत श्रृंखला पर एक लंबी दरार दिखाई दी। उन्होंने दूर से सांझ की रोशनी भी देखी। हालांकि बर्फीले तूफान के संघनन की गति भयावह थी। कुछ ही सेकंड में दरार दोबारा पैदा हो गई। इससे पहले कि आइस व्हील फ्लाइंग बोट थोड़ी सी भी यात्रा कर पाती, वह मोटी बर्फ और बर्फ से ढक गई। वह क्षेत्र जहां कुछ समय पहले आइस व्हील फ्लाइंग बोट था, वह एक बर्फ पर्वत श्रृंखला में संघनित हो गया था। हिमाच्छादित। यदि डरावना आइसबाउंड एक प्रकार का जादू था, तो एक्सट्रीम साउथ लैंड में आइसबाउंड ताबूत की शक्ति एक हजार गुना से भी अधिक बढ़ गई थी। जादू जमीन पर हिमशैल की कब्रें बना सकता है और म्यू निंगाजू और उसके समूह को जिंदा दफना सकता है। कब्रों का ढेर लगना और फैलना जारी रहा। अंदर फंसे लोगों को भागते और खुदाई करते रहना पड़ा, नहीं तो वे हमेशा के लिए कब्रों के नीचे फंस जाते। वे दोबारा दिन का उजाला नहीं देख पाएंगे। एक्सट्रीम साउथ लैंड में बहुत सारे प्राचीन विशेषज्ञ फंसे हुए थे। उनमें से कुछ शासक स्तर के विशेषज्ञ थे। फिर भी वे इन ग्लेशियल ग्रिम रीपर्स के चंगुल से बच नहीं सके। हवा ने बर्फ को उनकी ओर उड़ा दिया। तेज हवा ने बर्फ को ठोस बना दिया। परिणामस्वरूप ठंड के मौसम के बीच ये सख्त हो गया। यदि कोई आकाश से नीचे देखे तो वह भूमि पर तेजी से उभरी हुई बर्फ की पर्वत श्रृंखला को देख सकता है। यह एक हिमाच्छादित पर्वत श्रृंखला थी। इसे कुछ ही घंटों में चमत्कारिक ढंग से बनाया गया था। इसका मतलब बर्फीली भूमि पर प्राणियों के लिए एक वास्तविक आपदा थी। आइस वुल्फ गिरोह ग्रेट रिफ्ट के बाहर रहता था। उन्हें जीवाश्म नमूनों की तरह नई उभरी बर्फ की शिराओं में संरक्षित किया गया था। इसी तरह उड़ते हुए ऑरोरा स्नो बर्ड्स का झुंड एक पेंटिंग की तरह शांत था।
उन्हें कई मीटर ऊँची चट्टान पर उकेरा गया था। एक विशाल बर्फीला जानवर हिमनदी तूफ़ान के बीच में भयंकर संघर्ष कर रहा था। ये बहुत मज़बूत और शक्तिशाली था। जब भी यह कई सौ मीटर मोटी बर्फ़ की चट्टान पर चार्ज करता था तो ये बर्फ़ की चट्टान को चूर्ण में बदल देता था। फिर भी, ग्लेशियर की कब्रों ने धीरे धीरे इसके शक्तिशाली शरीर को निगल लिया और इसे बर्फ़ की नस का हिस्सा बना दिया। भले ही वह जीवित प्राणी हो या बर्फीली भूमि, जो समुद्र के पानी में संघनित नहीं होते हुए अंतरिक्ष सहित जम जाएँगे। ये पहले बहुत विशाल मैदान था, लेकिन अब बर्फीले तूफ़ान के आगमन ने कई भयानक ग्लेशियरों का निर्माण कर दिया है। सैकड़ों किलोमीटर तक फैली जमी हुई कब्रें ज़मीन से ऊपर उठ गईं।